नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का PRABODH CLASSES के यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज हम बात करेंगे आपके RPSC grade 1st, जिसकी वैकेंसी आपके 2018 में आई थी। और अगर मैं बात करूं तो वैकेंसी कब आई थी 2018 में, और इसका पेपर जो है आपके गवर्नमेंट ने जो है 3/1/2020, यानी कि आपके जो है 3 तारीख 3 जनवरी और 2020 को इसका पेपर करवाया था। ठीक है, इसके सॉल्यूशन के बारे में हम बात करेंगे। आपको पता है कि जो पिछले पेपर अपने को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप पिछला पेपर का लेवल नहीं देखोगे आपको अगला जो पेपर देने जाओगे उसका पैटर्न का जो है लेवल वो आपको पता नहीं लगेगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसमें हम बात करते हैं आपके सामने सबसे पहले इसमें जो प्रश्न है साथ ही ये आपके संस्कृत डिपार्टमेंट वाला पेपर नहीं है। इसके जस्ट बाद में 2018 में आपके जो संस्कृत डिपार्टमेंट वाली जो एग्जाम हुआ था उसका paper solution करवाऊंगी। ठीक है, यहाँ आपके सामने सबसे पहले एक निर्देश दिया हुआ है, प्रश्न संख्या 1 से 3 तक के उत्तर निम्नांकित गद्यांश के आधार पर दीजिए। ठीक है, यहाँ आपको सबसे पहले गद्यांश पढ़ना है, पेपर किस प्रकार सो, जो है सॉल्यूशन करना वो भी आप देख लीजिए, ताकि आपका टाइम भी बहुत कम समय में बच जाए। आपको सबसे पहले गद्यांश कैसे सॉल्यूशन करना आपको इस चीज़ को समझना पड़ा, समझना है। तो अगर मैं यहाँ बात करूँ, आपको गद्यांश सॉल्यूशन करने के लिए सबसे पहले आपको प्रश्न पढ़ना है। भारत की जनसंख्या के स्वरूप में लंबे इतिहास में बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं आया, इसका एक बड़ा कारण है। ठीक है, एक तो आपके सामने ये प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है इसमें, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, आपके इसके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। और तीसरा प्रश्न है इसमें, उपयुक्त गद्यांश में इनमें से किस बिंदु पर चर्चा नहीं हुई है। ठीक है, आपके सामने इस प्रकार से तीन प्रश्न दिए हुए हैं और उस और आपको एक गद्यांश दिया हुआ है। अब हम गद्यांश पढ़ते हैं कि आपको पता लगना चाहिए कि इसमें कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं, काफी लंबे इतिहास के अंदर भूगोल ने जो भारत को जो रूप दिया उससे वह एक ऐसा देश बन गया जिससे दरवाजे बाहर की ओर से बंद थे। ठीक है, समुद्र और महाशैल हिमालय से घिरा होने के कारण बाहर से किसी इस देश इस देश में आना आसान नहीं था। कहीं सहस्त्राब्दियों के भीतर बाहर से लोगों के बड़े बड़े झुंड भारत में आए, किंतु आर्यों के आगमन के बाद से कभी ऐसा नहीं हुआ जब बाहरी लोग बहुत बड़ी संख्या में भारत आए हो। ठीक इसके विपरीत एशिया और यूरोप के आर पार मनुष्यों के अपार आगमन और निष्क्रमण हो, होते रहे। ठीक है, एक जाति दूसरी जाति को खदेड़कर वहां खुद बसती रही और इस प्रकार जनसंख्या की बनावट में बहुत बड़ा परिवर्तन होता रहा। भारत में आर्यों के आगमन के बाद बाहरी लोगों के जो आगमन हुए उनके दायरे सीमित ही बहुत ही सीमित थे। उनका कुछ ना कुछ प्रभाव तो पड़ा, किंतु उससे यहाँ की बुनियादी जनसंख्या के स्वरूप में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं आया था। अब आपको पता है आपका प्रश्न कहाँ है, यहाँ मिला कि यहाँ की बुनियादी जनसंख्या जो जनसंख्या के स्वरूप में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं आया था, ठीक है। यह आपने पढ़ लिया आपका जो गद्यांश था वो। अब हम प्रश्न की ओर चर्चा करते हैं कि सबसे पहले प्रश्न क्या पूछ रहा है। भारत की जनसंख्या के स्वरूप में लंबे इतिहास में बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं आया था, इसका एक बड़ा कारण क्या था, ठीक है। पहला ऑप्शन आपके सामने, भौगोलिक कारणों से बड़ी संख्या में भारत पहुंच, पहुंचना आसान न था, आर्यों के बाद भारत में बाहर से कोई नहीं आया, या फिर आपके अगर मैं यहाँ बात करूँ तो एक जाति दूसरी जाति को खदेड़ कर यहाँ बसी, अतः पुरानी जाति के चिन्ह मिटते गए। और चौथा ऑप्शन है भारत के पास पर्याप्त सैन्य बल था, ठीक है। तो आपको पता है कि भारत की जनसंख्या के स्वरूप में लंबे इतिहास में बहुत बड़ा परिवर्तन जो नहीं आया, इसका एक बड़ा कारण क्या था? तो इसमें बड़ा कारण यह था कि जो भारत के भौगोलिक कारण थे उसमें बड़ी संख्या में जो भारत में जो है पहुंचना आसान न था लोगों के लिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो है भारत में आर्यों के आगमन के बाद बाहरी लोगों के जो आगमन हुए उनके दायरे में बहुत ही सीमित थे, ठीक है। उनका कुछ ना कुछ ना कुछ प्रभाव तो पड़ा, किंतु उससे यहाँ बुनियादी जनसंख्या के स्वरूप में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं आया था, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है पहला जो नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही अपन जो ये आरपीएससी की जो आंसर की है, ये फाइनल आंसर की, उसी के अनुसार ही हम जो है यहाँ पे आंसर को क्लिक टिक कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद अगले प्रश्न की ओर हम बात करते हैं। दूसरा प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, ठीक है। असत्य कथन के बारे में आपको बताना है। कई सहस्त्राब्दियों के भीतर बाहर से लोगों के अनेक झुंड भारत में आए। दूसरा ऑप्शन है, भारत की परिसीमा लोगों को लोगों को यहाँ आने के लिए आमंत्रित करती है, ठीक है। तीसरा जो है आपके सामने ऑप्शन है, जातियों के आपसी संघर्ष के स्वरूप को प्रभावित करते हैं। और चौथा ऑप्शन है, भारत के संदर्भ में इसकी भौगोलिक सीमाएं इसकी रक्षक सिद्ध हुई हैं। तो यहाँ आपके जो दूसरा प्रश्न है इसमें अगर हम बात करते हैं साथियों, तो यहाँ पे आपके जो है भारत की परिसीमा लोगों के यहाँ आने के लिए आमंत्रित करती हैं, ठीक है। बिल्कुल भारत की परिसीमा जो लोगों को यहाँ आने के लिए आमंत्रित करती है, लेकिन बड़ी संख्या में होने के कारण वह जो है भारत पहुंचना आसान नहीं होता लोगों के लिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तीसरे प्रश्न की ओर मैं बात करती हूँ, उपयुक्त गद्यांश में इनमें से किस बिंदु पर चर्चा नहीं हुई है? उपयुक्त गद्यांश में इनमें से किस बिंदु पर चर्चा नहीं हुई है? ऐतिहासिक घटनाक्रम, या फिर दूसरा ऑप्शन है भौगोलिक स्थिति, तीसरा ऑप्शन है आर्थिक विकास, या फिर चौथा ऑप्शन है आपके सामने सामाजिक संरचना। अगर यहाँ हम बात करते हैं तो यहाँ आर्थिक विकास की कोई बात नहीं की गई है, यहाँ पे आपको धन संपदा किसी प्रकार की कोई चर्चा नहीं हुई है, तो आपके यहाँ पे जो है आर्थिक विकास की कोई चर्चा नहीं हुई है। बाकी आपके ऐतिहासिक घटनाक्रम की हुई है, भौगोलिक स्थिति की हुई है और सामाजिक संरचना की जो है यहाँ पे चर्चा हुई है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आगे हम बात करते हैं अगला प्रश्न आपके निर्देश दिया हुआ फिर से आपके सामने, और प्रश्न संख्या चार से छह आपके यहाँ दो प्रश्न है कि उत्तर निम्नांकित पद्यावतरण, आपकी बार आपको पिछले बार गद्यांश था, आपकी बार पद्यांश, ठीक है, के आधार पर दीजिए। सबसे पहले आपके इसमें प्रश्न है वो पढ़ लो आप कि इस अवतरण में किस प्रकार के ज्ञान को मानव के लिए कल्याणकारी माना है, ठीक है। तो, तो हम और अगला प्रश्न है पांचवा, वो क्या है?
नए विश्व के निर्माण का आधार इनमें से क्या होगा? छठा प्रश्न है, उपयुक्त अवतरण के अनुसार मानव का नया इतिहास क्या होगा? ठीक है, सातवां प्रश्न क्या है आपके, यहाँ आपको छह प्रश्न तक ही पूछा गया है। ठीक है, चार, पांच और छह, चार से छह, तीन प्रश्न आपको यहाँ पूछा गया है। हम सबसे पहले यह पद्यांश पढ़ते हैं कि इसमें पद्यांश में क्या दिया हुआ है। श्रेय होगा मनुज, पद्यांश पढ़ लेते हैं एक मिनट, ठीक है। श्रेय होगा मनुज का समता विधायक ज्ञान, स्नेह चिंतित न्याय पर नव विश्व का निर्माण, एक नर में अन्य का निशंक दृढ़ विश्वास, धर्म दीप्त मनुष्य का उज्जवल नया इतिहास। ठीक है, समर शोषण हास की विरुदावली से हीन, पृष्ठ जिसका एक भी होगा न दग्ध मलिन, मनुज का इतिहास जो होगा सुधामय कोश, छलकता होगा सभी नर का जहां संतोष। ठीक है, यह आपके सामने जो है एक पद्यांश दिया हुआ है साथियों। अब हम इसके प्रश्न की ओर बात करते हैं। इस अवतरण में किस प्रकार के ज्ञान को मानव के लिए कल्याणकारी माना है? ठीक है, तो किसके लिए माना है साथ ही मानव को कल्याणकारी? तो आपके आध्यात्मिक ज्ञान, ज्ञान या फिर आपके लोक कल्याणकारी ज्ञान, तीसरा ऑप्शन है तकनीकी ज्ञान और चौथा ऑप्शन है समता विधायक ज्ञान। तो किस प्रकार के ज्ञान को मानव के लिए कल्याणकारी माना है साथियों? तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो आपके श्रेय होगा मनुष्य का समता विधायक ज्ञान। ठीक है, तो मनु जो मनुष्य है, मनुज है उसका आपका समता विधायक ज्ञान है, इनके आपका यहाँ पे चौथा नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा? चौथे नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपके बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, पांचवा प्रश्न है, नए विश्व के निर्माण का आधार इनमें से क्या होगा? स्नेह युक्त न्याय, दूसरा ऑप्शन है कठोर न्याय व्यवस्था, तीसरा ऑप्शन आपके सामने मानव एकता और चौथा ऑप्शन है आपके सामने तकनीकी विकास। तो नए विश्व निर्माण का आधार इनमें से क्या होगा साथियों? तो अगर हम यहाँ आपके वापस पद्यांश पे अगर जाके बात करते हैं यहाँ पे, तो आपके यहाँ हम बात करते हैं इसमें कहाँ आया था नए विश्व निर्माण के लिए। ठीक है, तो यहाँ हम बात करते हैं एक नर में अन्य निसंग दृढ़ विश्वास, धर्म दीप्त मनुष्य का उज्जवल नया इतिहास, समर शोषण हास की विरुद्धावली से हीन, जिसका पृष्ठ एक भी होगा दग्ध मलिन, मनुष्य का इतिहास जो होगा सुधा में को छलकता होगा सभी नर का जहाँ संतोष। तो यहाँ आपके जो है स्नेह युक्त न्याय की बात की गई है। किसकी? स्नेह सिंचित न्याय पर नव विश्व का निर्माण। ठीक है, नए विश्व के निर्माण का आधार इनमें से क्या होगा साथियों? तो स्नेह सिंचित नया जो न्याय पर विश्व का निर्माण। ठीक है, तो आपके इसमें जो पहला नंबर का ऑप्शन है यही बिल्कुल आपका सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा? स्नेह युक्त न्याय। ठीक है, अगला प्रश्न है छठे नंबर का, उपयुक्त अवतरण के अनुसार मानव का नया इतिहास कैसा होगा? तो साथियों मानव का नया इतिहास कैसा होगा? सब प्रकार की सुविधाओं से संपन्न, या फिर दूसरा ऑप्शन है सबको संतोष प्रदान करने वाला, तीसरा ऑप्शन है सबको आजीविका प्रदान करने वाला और चौथा ऑप्शन है आपके सामने धन धान्य से परिपूर्ण। तो साथियों आपके यहाँ मानव का नया इतिहास कैसा होगा? तो कैसा होगा आपके, अगर यहाँ हम बात करते हैं तो आपके छठे नंबर का प्रश्न है इसमें आ, कैसा होगा?
नया इतिहास, ठीक है। एक नर में अन्य निदृढ़ निसंक दृढ़ विश्वास, धर्म दीप्त मनुष्य का उज्जवल नया इतिहास, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जो है इसमें अगर हम बात करते हैं छठे नंबर के प्रश्न में तो इसमें क्या होगा, एक मिनट छठे नंबर के प्रश्न के चलते हम यहाँ आपको सबको संतोष प्रदान करने वाला जो है आपके इसमें सही उत्तर माना जाएगा, कौन सा, दूसरे नंबर का, ठीक है। सातवां प्रश्न है, अब आपके यहाँ पे जो है साथियों सातवां प्रश्न आपके जिसमें आपके राजपत्र, निविदा, परिपत्र, इनसे संबंधित प्रश्न आपके अर्धशासकीय पत्र ये कौन कौन से हैं, विज्ञप्ति, इनसे संबंधित जो है आपका ये वाले प्रश्न पूछ, और इनमें से आपको लगभग पांच से सात प्रश्न आपको ये प्रश्न देखने को मिलते हैं आरपीएससी ग्रेड फर्स्ट के अंदर, ठीक है। तो आपका एक जो एक यूनिट है आपकी जिसके अंदर आपके राजपत्र, निविदा, ज्ञापन, अधिज्ञापन, सूचना, अधिसूचना, अर्धशासकीय पत्र, ये आपको सब परिपत्र सारे आपको जो टॉपिक दे रखे हैं उन सब में से आपको एक एक क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। सातवें नंबर का प्रश्न है, यहाँ हम सबसे पहले चर्चा करते हैं राजपत्र में प्रकाशित होने वाला पत्र इनमें से कौन सा होगा, ठीक है। तो राजपत्र में प्रकाशित होने वाला पत्र इनमें से कौन सा होगा साथियों, ज्ञापन होगा या फिर दूसरा ऑप्शन है अधिसूचना, तीसरा ऑप्शन है परिपत्र और चौथा ऑप्शन है विज्ञप्ति। तो साथियों राजपत्र में प्रकाशित होने वाला पत्र इनमें से कौन सा है, तो अधिसूचना है जो आपके राजपत्र में प्रकाशित होती है, ठीक है। आठवें नंबर का प्रश्न है, जो पत्र अनेक विभागों, व्यक्तियों या शाखाओं को भेजा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो साथियों अनेक विभागों, व्यक्तियों या शाखाओं को भेजा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम जो है क्या कहते हैं साथियों, परिपत्र कहते हैं। साथियों अगर आपको ये वाले प्रश्न बिल्कुल एकदम क्लियर करने में बिल्कुल आपको एग्जाम के सही आपका आंसर जो सही होना चाहिए, तो इसके लिए सबसे बेस्ट है आपके डॉक्टर राघव प्रकाश की हिंदी की बुक, बुक आती है, डॉक्टर राघव प्रकाश की, ठीक है। इनकी हिंदी की बुक आती है व्याकरण की, उसके अंदर पीछे पीछे दे रखा है आपके ये सारे टॉपिक, तो उसमें से आप पढ़ सकते हो, आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा और आपका ये वाला प्रश्न जो है कभी गलत नहीं होगा, राजपत्र वाले या आपके परिपत्र वाले, ठीक है। आराम से आप वहां जाके एक बार देखना, राघव प्रकाश की बुक है हिंदी व्याकरण की, है ना। जो पत्र अनेक विभागों, व्यक्तियों या शाखाओं को भेजा जाता है उसे क्या कहते हैं साथियों? तो अगर उसको क्या कहते हैं, परिपत्र कहते हैं, ठीक है। नवा प्रश्न है, सरकारी प्रतिष्ठानों द्वारा सामान आपूर्ति या निर्माण आदि कार्यों हेतु इनमें से कौन सा पत्र समाचार पत्रों में प्रकाशित किया जाता है? तो कौन सा किया जाता है साथियों, निविदा, या फिर दूसरा ऑप्शन है ज्ञापन, तीसरा ऑप्शन है अधिसूचना और चौथा ऑप्शन है परिपत्र। तो साथियों आपके निविदा जो है बिल्कुल आपके जो है सरकारी प्रतिष्ठानों द्वारा सामान आपूर्ति या निर्माण आदि कार्य हेतु इनमें से जो है आपके समाचार पत्र कौन सा निविदा भेजा जाता है, ठीक है। अब हम दसवें प्रश्न की ओर बात करते हैं। यहाँ आपके जो है साथियों व्याकरण से संबंधित जो है प्रश्न आ चुके हैं, हिंदी व्याकरण से, है ना, ठीक है। हिंदी शब्दकोश में इनमें से कौन सा शब्द सबसे पहले आएगा, ठीक है। सबसे पहले शब्द इनमें से कौन सा आएगा साथियों? तो पकवान पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन द्वार, तीसरा ऑप्शन त्राटक और चौथा ऑप्शन क्या है आपका क्षमा। तो साथियों सबसे पहले आपको पता है कि सबसे पहले कौन सा आएगा, क्षमा आएगा, क्योंकि प पकवान जो आपके प धन अ, ठीक है, धन क धन अ, ठीक है। सबसे पहले इसमें क्या आ रहा है? प, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसमें the, the धन अ, ठीक है, इसमें आपके त्र आ रहा है और इसमें आपके श आ रहा है। श, त्र से पहले क्या आता है आपके श, तो आपके इसमें जो है स्वा, बिल्कुल चौथा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आप बिल्कुल शब्दकोश पढ़ रहे होंगे तो आपको शब्दकोश आपको आराम से इसका प्रश्न आप बिल्कुल सही कर सकते हो, बहुत सरल प्रश्न था ये शब्दकोश वाला, है ना। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है संधि का। उच्छिष्ट शब्द का सही संधि विच्छेद इनमें से कौन सा होगा? ठीक है, उच्छिष्ट शब्द का सही संधि विच्छेद इनमें से कौन सा होगा? पहला नंबर का ऑप्शन है उच्च धन शिष्ट, दूसरा नंबर का ऑप्शन है उत्दन शिष्ट, ठीक है, तीसरा ऑप्शन है उत्दन शिष्ट और चौथा ऑप्शन है उच्च धन शिष्ट। तो साथ ही ग्यारहवें नंबर का जो प्रश्न अगर इसमें हम बात करते हैं तो आपके इसमें उत्दन शिष्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उत्दन शिष्ट उच्छिष्ट, ठीक है। इसमें कौन सी संधि है आपके? व्यंजन संधि, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, बारहवें नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से वृद्धि संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है? वृद्धि संधि का उदाहरण इनमें से है जो कौन सा नहीं है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वृद्धि संधि में क्या होता है, एक तो आपके आई और एक औ, ठीक है, जिसमें दो मात्रा वाले शब्द होते हैं वो आपके वृद्धि संधि कहलाते हैं, जिसमें एक होते एक मात्रा होती है ए और ओ, ठीक है। ये क्या होते हैं आपके गुण संधि, ये आपके गुण संधि के हैं और ये आपके वृद्धि संधि के हैं। अब इनमें से जो है आपके वृद्धि संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है। अगर यहाँ हम बात करते हैं साथ ये आपके वृद्धि संधि के और ये आपके गुण संधि के, तो सबसे पहले महोत्सुक्य, ठीक है, महोत्सुक्य, ठीक है, तो आपका यहाँ पे महाधन औत्सुक्य, महाधन औत्सुक्य, ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया महोत्सुक्य। तो ये आपके यहाँ पे वृद्धि संधि का उदाहरण है कौन सा? पहला। पवित्र, पोदन इत्र, पवित्र का क्या हो जाएगा साथियों? पोदन इत्र, जो कि आपका वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो दूसरा नंबर का ऑप्शन ही आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। लोकेशना में लोकधन ऐषणा, लोकधन ऐषणा, ठीक है। और आपके अगर मैं बात करती हूँ महेश्वर में तो महाधन ऐश्वर्य, महाधन ऐश्वर्य, ठीक है। आपके तो यहाँ पे कौन सा दूसरे नंबर का ऑप्शन है पौधन इत्र, जो कि आपका किस कौन सी संधि का है? पवित्र, अयादि संधि का उदाहरण है। किसका? अयादि संधि का उदाहरण है। पता है आपको अयादि में क्या आ, क्या होता है? आई आओ औ और आओ, आई आई औ और आई, ठीक है। तो पौ यहाँ क्या आ रहा है? औ आ रहा है, तो आपका यहाँ पे अयादि संधि का उदाहरण है, ठीक है। बिल्कुल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसको मैं जो है एक बार डिलीट कर देती हूँ। अगले प्रश्न की ओर अगर हम आगे बात करते हैं तो साथियों यहाँ आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेरहवें नंबर का, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द द्विगु समास के उदाहरण हैं? सभी शब्द जो है आपके द्विगु समास के उदाहरण हैं। सबसे पहले आपके दशानन और यथेच्छा, ठीक है, पहला ऑप्शन कौन सा है? दशानन और यथेच्छा। दूसरे नंबर ऑप्शन की ओर अगर हम बात करते हैं तो सप्ताह और शताब्दी, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है त्रिलोचन और चौबीस, और चौथा ऑप्शन क्या है? चतुर्भुज और प्रत्यक्ष। तो यहाँ अगर हम बात करते हैं तो साथियों आपके द्विगु समास के उदाहरण हैं, जो आपके दोनों ऑप्शन है वो द्विगु समास के होने चाहिए। तो आपके दशानन जो है यहाँ पे आपके रावण, तो आपके ये तो जो कौन सा हो गया बहुव्रीहि समास का हो गया, ठीक है। त्रिलोचन आपके, त्रिलोचन कौन? आपके शिव भगवान, तो आपके यहाँ पे भी कौन सा है साथियों? बहुव्रीहि समास है, तो आपके ये, ये दोनों ऑप्शन तो आपके कट गए, ठीक है। चतुर्भुज और प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष में आपका कौन सा है? आपके अव्ययीभाव समास है, कौन सा? अव्ययीभाव समास है, तो आपका ये वाला ऑप्शन भी जो है बिल्कुल कट गया। अब कौन सा बचा आपका? दूसरा नंबर का ऑप्शन बचा है सप्ताह और शताब्दी, ठीक है। तो आपका शताब्दी सौ वर्षों की अवधि जो है उसको आपको शताब्दी कहते हैं, और सात, आ, सात दिनों का जो आ, समूह है उसे क्या कहते हैं आप? सप्ताह कहते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं साथियों, चौदहवें नंबर का प्रश्न आपका, यहाँ आपका दूसरा नंबर का प्रश्न सही है, बाकी के मैं डिलीट कर देती हूँ, बाकी के जो आपके ऑप्शन है वो मैं डिलीट कर देती हूँ, ठीक है। आपके कौन सा दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौदहवें नंबर का प्रश्न है, जेब कतरा शब्द में कौन सा समास है? जेब कतरा शब्द में कौन सा समास है? पहला ऑप्शन है संप्रदान तत्पुरुष समास, दूसरा है कर्मधारय समास, तीसरा ऑप्शन है अव्ययीभाव समास, और चौथा ऑप्शन कौन सा है? कर्म तत्पुरुष समास। तो आपको यहाँ पे जो है जेब को कतरने वाला, जेब को कतरने वाला, ठीक है, जेब को कतरने वाला, ठीक है, कतरने वाला। तो अब आप देख लो यहाँ पे कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है। तो आपके यहाँ पे कर्म को, तो आपका चौथे नंबर का ऑप्शन है जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जेब को कतरने वाला कौन सा, आप यहाँ पे कौन सा समास है साथियों? आपके कर्म तत्पुरुष समास है, ठीक है। चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। पंद्रहवें प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, अगले प्रश्न की अगर हम बात करते हैं, पंद्रहवें नंबर का प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्दों में अनु उपसर्ग नहीं है? अनु उपसर्ग जो है सब में नहीं है साथियों, किसमें नहीं है? तो अगर हम यह बात करते हैं तो आपका पंद्रहवें नंबर का प्रश्न है, यहाँ आपके अनुदात, ठीक है, अनुदात, तो यहाँ क्या हो जाएगा साथियों? अनधन उदात, अनधन उदात, ठीक है, अनधन उदात, उदात, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सही नहीं लिखने में आया, मैं नीचे लिख देती हूँ।
अन धन उदात, इसका क्या हो जाएगा? अनुदात, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है प्रश्न में क्या पूछा गया है, सब किस विकल्प में सभी शब्दों में अनु उपसर्ग नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपके अनु उपसर्ग नहीं, तो आपका यहाँ पे पहले नंबर का ऑप्शन ही जो है आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो है आपके अनु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, ठीक है। बाकी आपके अनु अनुर्वर, ठीक है, अनुर्वर, अंदन उर्वर, ठीक है, इसमें भी आपका जो है अंदन उर्वर, ये दोनों ऑप्शन जो है आपके इसमें अनुपसर्ग है। अनु अन्वय में अनुदन अय, अनुशासन में अनुदन शासन, ठीक है, अन्वेषण में अनुदन ऐषण, अनुभव में अनुदन भव, ठीक है, अनुराग में आपके अनुदन राग, अनुचर में अनुदन चर, ठीक है। आपके बाकी चारों ऑप्शन है जिसमें आपके अनुपसर्ग का प्रयोग हुआ है। बाकी आपका पहला नंबर का जो ऑप्शन है दोनों में आपके अनुपसर्ग का प्रयोग हुआ है, ठीक है। सोलहवें प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में कृत प्रत्यय नहीं है? किस शब्द में जो है आपके कृत प्रत्यय नहीं है? तो आप पहला ऑप्शन है मारक, दूसरा ऑप्शन है दानव, तीसरा ऑप्शन है लड़ाकू और चौथा ऑप्शन है करनी। तो साथ ही यहाँ आपके जो दानव है दूसरे नंबर का ऑप्शन ये बिल्कुल सही है, इसमें आपके जो है कृत प्रत्यय नहीं है, ठीक है। इसमें आपके कौन सा है, तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रहवें प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं है? परस्पर पर्यायवाची नहीं है। सत्रहवें नंबर का प्रश्न है साथियों, तो आपके दुकुल और वसन, ठीक है, यहाँ आपके कच और कुंतल, गगन और शून्य, तट और मंदार, ठीक है। तो आपका तट यानी किनारा, मंदार, मंदार आपका जो चौथा नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे यही गलत हो जाएगा साथियों, क्योंकि ये दोनों जो है आपके परस्पर पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। सत्रहवें में आपका चौथा नंबर का ऑप्शन ही बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, अगला प्रश्न है आपका, किस विकल्प के सभी शब्द सरस्वती के पर्यायवाची नहीं है? साथियों सरस्वती के जो है पर्यायवाची पूछे गए हैं। अठारहवें नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो अठारहवें में आपके सरस्वती के पर्यायवाची नहीं है। गिरा और हंसवाहिनी, ठीक है, गिरा भी आपका सरस्वती का पर्यायवाची है और हंसवाहिनी भी आपके जो है सरस्वती का पर्यायवाची है। वागीश्वरी है और वांगमयी, बिल्कुल आपके ये दोनों भी जो है सरस्वती के पर्यायवाची हैं। आपकी सुरभि, सुरभि आपके सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, साथ ही वीणा पाणी आपके सरस्वती का पर्यायवाची है, ठीक है। चौथा ऑप्शन है शारदा और भारती, दोनों आपके सरस्वती के पर्यायवाची हैं। तो अगर यहाँ मैं बात करूँ आपके सामने तो तीसरा नंबर का ऑप्शन है जो कि आपका बिल्कुल सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, यही आपका सही उत्तर माना जाएगा, ठीक है। उन्नीसवें प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, उन्नीसवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प के सही विलोम शब्द नहीं है, ठीक है। इप्सित का अभिप्सित, उर्वर का अनुर्वर, भीरु का निर्भीक और आपके श्वेत का श्याम, ठीक है। उन्नीसवीं में अगर हम बात करते हैं तो आपका इप्सित का अभिप्सित, ठीक है, ये आपका जो है बिल्कुल गलत है। कौन सा? उन्नीसवें में आपका पहले नंबर का ऑप्शन ये है जो साथी बिल्कुल गलत उत्तर है, इप्सित का अभिप्सित बिल्कुल गलत आंसर है, ठीक है।
अगले प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, बीसवें नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध हैं? शुद्ध शब्द पूछे गए हैं साथियों, तो आपके यहाँ पे उदर्व, ठीक है, उदर्व, उदर में और आपके आध्यात्मिक, आध्यात्मिक होता है साथियों, ठीक है, आध्यात्मिक होता है। सभी शब्द शुद्ध पूछे गए, ठीक है, तो आपका यहाँ पे ये वाला गलत है। श्रृंगार और केंद्रीय, ठीक है, आपके श्रृंगार है जो साथी ये गलत है, ठीक है, ये आपका शुद्ध शुद्ध कैसा होगा आपके श्रृंगार, ठीक है, तो आपका ये गलत है, आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन गलत है। तीसरे में आपके संन्यासी में एक आपके ए, एक न और आएगा तो आपका यहाँ पे ये गलत हो गया। और व्यावसायिक और शुद्धिकरण बिल्कुल आपका तीसरा नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल साथियों सही उत्तर माना जाएगा। कौन सा? तीसरे नंबर का ऑप्शन, ठीक है, व्यावसायिक और शुद्धिकरण बिल्कुल दोनों शब्द जो आपके शुद्ध हैं। इक्कीसवें प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, इक्कीसवां प्रश्न है आपके सामने, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध है, अशुद्ध है, सॉरी अशुद्ध शब्द पूछे गए हैं साथियों, सदोपदेश और आपके सभी शब्द अशुद्ध पूछे गए हैं, ठीक है, तो क्वेश्चन को सही से पढ़ना है, अशुद्ध पूछा गया है तो सदोपदेश और निष्कपटी, ठीक है, तो सददन उपदेश ये आपका जो है यही गलत है साथियों, सदुपदेश होता है, ठीक है, तो आपका पहला नंबर का ऑप्शन ही जो है अशुद्ध यही गलत है, ठीक है, तो आपका यहाँ पे ये सही उत्तर माना जाएगा। बाकी आपको तदुपरांत सही है, प्रकृति सही है, निर्नुनासिक सही है, प्रतीक्षा भी आपका जो है सभी शब्द अशुद्ध है, ठीक है, प्रतीक्षा भी जो है आपका आ, सही है, प्रतीक्षा वैसे ऐसा लिखा जाता है लेकिन जो है आपके आरपीएससी ने यही माना है। निरपराध आपका और पत्नी, ठीक है, प्रतीक्षा शुद्ध शब्द यही है। बाकी देखते हैं अभी जो भी होगा इसका मैं आपको वापस फिर से कभी आगे आने वाली क्लास में देख के बता दूंगी, ठीक है। आपके आरपीएससी ने उसमें पहला ऑप्शन ही सही माना है। बाईसवें नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य पूछा है, तुलसी ने मानस की रचना लिखी, तुलसी ने मानस की रचना लिखी, ये बिल्कुल गलत है आपका, तुलसी ने मानस की रचना लिखी ये गलत है, ठीक है। अपराधी को मृत्युदंड दिया जाए, ये बिल्कुल सही है आपका, अपराधी को मृत्युदंड दिया जाए। तुलसी ने मानस की रचना लिखी नहीं, तुलसी ने मानस मानस की रचना नहीं कहते साथ तुलसी ने मानस लिखी, ठीक है, मानस की जो है किताबा किताब लिखी थी। काल चक्कर के पहिए से बचना असंभव नहीं है, ठीक है, ये भी आपका गलत है। लक्ष्मण के मूर्छित होने पर राम विलाप करके रोने लगे, ठीक है, तो आपका ये भी गलत है, आपका दूसरा नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पे सही उत्तर माना जाएगा। तेईसवें नंबर का प्रश्न है, इनमें से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? अशुद्ध वाक्य पूछा गया है, एक शुद्ध का आया है तो आपके एक अशुद्ध वाक्य, एक शुद्ध शब्द आया, एक अशुद्ध जो है शब्द आया था, ठीक है। आपको इसे ध्यान रखना कौन कौन से प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाता है। एक अशुद्ध, एक शुद्ध शब्द का प्रश्न आया था, एक अशुद्ध शब्द का प्रश्न आया था, एक आपके शुद्ध वाक्य का प्रश्न आया और एक अशुद्ध वाक्य का प्रश्न आया है, ठीक है।
अब हम यहाँ बात करते हैं इनमें से कौन सा वाक्य जो है अशुद्ध है, ठीक है। हम सब पुस्तक पढ़ेंगे, हम सब पुस्तक पढ़ेंगे, बिल्कुल ये जो आपका सही है। वह अपनी ससुराल, वह अपनी ससुराल गया है, अपने ससुराल गया है, ठीक है, आपका ये गलत है साथियों। अशुद्ध वाक्य कौन सा था आपका, यही जो है अशुद्ध है। तेईसवें में जो है आपके यही अशुद्ध है, अपनी ससुराल गया साथियों, ये गलत है। मैं तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ, ये बिल्कुल आपका सही है। और आपको आ, मुझे उनकी अपेक्षा सबसे अधिक अंक मिल गए, मुझे उनकी अपेक्षा, मुझे उनकी अपेक्षा सबसे अधिक अंक मिल गए। साथ ही इसमें है ना, है तो दूसरे नंबर का जो ऑप्शन है ये गलत है, ठीक है। आपको आपको खुद को पढ़ने में लग रहा होगा कि आपका जो दूसरे नंबर का ऑप्शन है आपका ये गलत है, लेकिन आरपीएससी ने जो है आपके यहाँ पे चौथा नंबर का आंसर बिल्कुल सही माना कि आपका जो है ये वाक्य अशुद्ध है, ठीक है। तो आप आरपीएससी के अनुसार देखना, बाकी आपका मेरा कहना है कि इसमें ये जो दूसरे नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल गलत है, वह अपने ससुराल गया, वह अपने ससुराल गया, तो यहाँ पे अशुद्ध वाक्य कौन सा होगा, दूसरे नंबर का। लेकिन आरपीएससी ने यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन सही माना है। अब मुझे नहीं पता आरपीएससी ने क्या सोच के माना है, ठीक है। चौबीसवें नंबर का प्रश्न है अद्य और आज, ठीक है। शब्द युग्म का सही अर्थ किस विकल्प में है? अद्य यानी अद्य और आद्य, ठीक है, सॉरी अद्य और आद्य शब्द का सही अर्थ विकल्प में है, ठीक है। तो आपके अद्य यानी तो क्या होता है साथियों, चौबीसवें प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ, अद्य यानी तो आपके आज होता है, ये तो आपको पता लग गया अद्य यानी आज होता है। तो पहले जो आपका पहला ऑप्शन है आज सिर्फ इसी में ही है, तो आपका पहले नंबर का ऑप्शन ही यहाँ पे सही हो जाएगा, अद्य यानी आज और आद्य यानी प्रथम, ठीक है। आपके शब्द युग्म का एक प्रश्न जो है जरूर आता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। शब्द युग्म का एक प्रश्न और आपके सामने है, कोड़ी और कोड़ी, ठीक है। बिल्कुल साथ ही आपको चार नंबर देख लो, चार नंबर फ्री फोकट में मिल गई, इतना सरल प्रश्न आ गया, कोड़ी और कोड़ी और अद्य और आद्य, ठीक है, बिल्कुल सरल प्रश्न है, कोड़ी और कोड़ी, ठीक है। तो आपके पच्चीसवें नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो साथ ही यहाँ पे कोड़ी एक समुद्री जीव का खोल और बीज का समूह है कोड़ी, या फिर आपके बीज का समूह है तो आपका सॉरी कोड़ी तो होता है आपके बीज का समूह है, ठीक है, और एक समुद्री जीव यानी खोल यानी ये कोड़ी होता है, डबल मात्रा वाला, ठीक है, कौड़ी होता है। तो आपका यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन ही सही उत्तर माना जाएगा, ठीक है। छब्बीसवें नंबर के प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, जिस पर अभियोग लगाया गया हो वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द इनमें से कौन सा होगा, ठीक है। वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द इनमें से कौन सा होगा साथियों जिस पर अभियोग लगाया गया हो, तो कौन सा होगा, अभियोगी या फिर आपके वादी, अभियुक्त या फिर आपके अपराधी। तो साथियों जिस पर अभियोग लगाया गया हो वो अभियुक्त कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका तीसरे नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न की ओर मैं बात करती हूँ, सत्ताईसवां नंबर का प्रश्न है, पाप करने पर पाप दोष यानी पाप यानी दोष, ठीक है, मुक्त होने के लिए किया जाने वाला कार्य, इस वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द इनमें से कौन सा होगा होगा, ठीक है। वाक्यांश के लिए एक शब्द आया है, ठीक है, इसमें से कौन सा होगा? प्रायश्चित, पश्चाताप, हवन या फिर आपके तीर्थाटन, ठीक है, तीर्थाटन। तो सत्ताईसवें नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ साथियों, तो इसमें प्रायश्चित, अगर आपको पाप करने के बाद मुक्त होने के लिए किया जाने वाला कार्य क्या होता है? प्रायश्चित कहलाता है, ठीक है। आपका यहाँ पे जो है पहले नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब साथियों आपको यहाँ पता लगाना कि आपने को कौन कौन से ग्रामर से संबंधित कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। ग्रामर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ आपके सामने, तो सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं, देखना आपके जो है यहाँ से ग्रामर के प्रश्न शुरू हो गए थे, है ना। शब्दकोश का एक प्रश्न आया है आपके सामने, शब्दकोश का। सबसे पहले आपका एक प्रश्न कौन सा है? शब्दकोश का। मैं आपके सामने यहाँ एक लिस्ट बना देती हूँ, ठीक है। शब्दकोश का आपके सामने एक प्रश्न आया है। इसके बाद आपके एक प्रश्न कौन सा आया है? संधि का आया है, ठीक है। संधि के बाद में आप एक प्रश्न नहीं, आपके यहाँ दो प्रश्न संधि का आया है, ठीक है। दो प्रश्न किसके आए हैं? संधि के आए हैं। इसके बाद आपके समास के दो प्रश्न आए हैं। समास के कितने प्रश्न आए हैं साथियों? समास के आपके यहाँ पे दो प्रश्न आए हैं। इसके बाद आपके प्रत्यय से संबंधित एक प्रश्न आया है। प्रत्यय का कितना प्रश्न आया है साथियों? यहाँ पे आपके एक प्रश्न आया है, ठीक है। प्रत्यय का हो गया। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ आपके पर्यायवाची, पर्यायवाची के आपके दो प्रश्न आए हैं। पर्यायवाची के कितने प्रश्न आए हैं साथियों? यहाँ पे आपके पर्यायवाची के दो प्रश्न आए हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं विलोम शब्द, विलोम शब्द का आपके सामने यहाँ एक एक प्रश्न जो है आपके विलोम शब्द का आया है, कितना? एक प्रश्न, ठीक है। ये आपका विलोम शब्द वाला प्रश्न हो गया, कौन आंसर हो गया कौन सा? ये वाला, है ना। इसके बाद आपके शुद्ध शब्द और अशुद्ध शब्द, ठीक है, और शुद्ध वाक्य और अशुद्ध वाक्य, ठीक है। इनके प्रश्न आपको देखने को मिले हैं कौन से कौन से? एक तो शुद्ध शब्द, शुद्ध शब्द, ठीक है, इसका एक प्रश्न और एक अशुद्ध का, इसका भी आपको एक प्रश्न देखने को मिला है। और वाक्य, शुद्ध वाक्य और अशुद्ध वाक्य, ठीक है, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य, इसके भी आपको एक एक प्रश्न देखने को मिले हैं, ठीक है। इसके बाद आगे हमने बात की थी यहाँ आपके शब्द युग्म, किसके शब्द युग्म के आपके जो है यहाँ पे दो प्रश्न आए हैं। आप ऐसे जो है बिल्कुल आप लिस्ट बना ले ताकि आपको आगे आने वाले एग्जाम में यह पता लगना चाहिए कि आपको जो है प्रश्न व्याकरण में से कितने प्रश्न कहाँ से कितने किस प्रकार से पूछे जाते हैं। अब इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ वाक्यांश के लिए आपके जो है एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द जो है आपके यहाँ पे दो प्रश्न पूछे गए हैं। वाक्यांश के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द, ठीक है। यहाँ से आपके जो है दो प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। इसके बाद मैं बात करती हूँ अनेकार्थक शब्द का आपका आया प्रश्न, अनेकार्थक शब्द, अनेकार्थक शब्द, ठीक है। अनेकार्थक शब्द का कितना प्रश्न आपको एक प्रश्न पूछा गया है। अब इसके बाद आगे हम बात करते हैं आपका अट्ठाईसवें नंबर के प्रश्न के बारे में। अट्ठाईसवें नंबर के प्रश्न साथियों, किस विकल्प में कोई भी शब्द अनेकार्थक शब्द यानी अर्क का अर्थबोधक नहीं है, ठीक है। तो यहाँ हम बात करते हैं अर्क यानी आपके सूर्य या मदार, ठीक है। ये बिल्कुल आपका नहीं पूछा ना तो आपको सूर्य और मदार तो आपका अर्क का जो है अनेकार्थक शब्द होता है, ठीक है। इंद्र और अग्नि ये भी आपका अनेकार्थक शब्द है। स्फटिक और प्रकाश किरण, स्फटिक भी जो है आपका अर्क यानी सूर्य का ही है और आपका प्रकाश किरण भी जो है आपका सूर्य का जो है अनेकार्थक शब्द है, ठीक है। कामदेव और घी, ठीक है, आपका कामदेव जो है यहाँ पे आपके सूर्य का घी, घी सॉरी घी भी जो है आपका जो है सूर्य का अर्थबोधक शब्द नहीं है। चौथे नंबर का आंसर यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उनतीसवें नंबर का प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। समाचार के छह ककार छह सवाल, ठीक, ककार का मतलब छह सवाल होते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रथम चार ककार के उत्तर समाचार के निचले भाग में दिए जाते हैं। समाचार की शुरुआत जिन पंक्तियों से होती है उसे समाचार का इंट्रो कहा जाता है। और चौथा प्रश्न है, समाचार लेखन की सबसे उपयोगी व लोकप्रिय शैली का शैली उल्टा पिरामिड शैली है, ठीक है सर। ये आपका जो है जनसंचार वाला टॉपिक है, कौन सा जनसंचार वाला टॉपिक आपका, उन, उसमें से जो है आपका ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, जनसंचार वाले में से। तो आपको ध्यान रखना है कि जनसंचार वाले जो टॉपिक है उसमें से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आपका प्रश्न क्या था, आ, कौन सा कथन जो है आपका सही नहीं है। समाचार के छह सवाल होते हैं, प्रथम चार सवाल जो है उसके उत्तर समाचार के निचले भाग में दिए जाते हैं। समाचार की शुरुआत जिन पंक्तियों से होती है उसे समाचार का इंट्रो कहा जाता है। समाचार लेखन की सबसे उपयोगी व लोकप्रिय शैली उल्टा पिरामिड शैली है, ठीक है। तो इसमें आपके जो है साथियों आपके प्रथम चार ककार के उत्तर समाचार के निचले भाग में दिए जाते हैं, जो कि आपका गलत है, ठीक है। तो आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन ही गलत है, ठीक है। तीसवें नंबर का प्रश्न अपना, तीसवें नंबर के प्रश्न को अगर हम बात करते हैं, निम्नांकित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। कौन सा कथन है जो आपके बिल्कुल सही नहीं है। कथन से संबंधित दो प्रश्न पूछे गए, ये भी आपका जो है जनसंचार का है, ठीक है, जनसंचार से संबंधित प्रश्न है। दूसरा प्रश्न आ गया आपके सामने, तीसरा प्रश्न ये रहा, ठीक है। तीन प्रश्न आपको जनसंचार से देखने को मिले हैं, तीन प्रश्न आपके इससे पहले आपके निविदा परिपत्र ज्ञापन वाला उनमें से देखने को मिला, ठीक है। पहला ऑप्शन है रिपोर्ताज, आंखों देखी।
आंखों देखी कानों सुनी घटनाओं पर आधारित होता है, कल्पना पर नहीं, ठीक है। पहला ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन है रिपोर्ताज लेखक के पत्रकार और कलाकार की दोहरी भूमिका निभानी पड़ती है। तीसरा ऑप्शन है रिपोर्ताज में तथ्यों के साथ ही भाव प्रवणता भी रहती है, ठीक है। चौथा ऑप्शन है रिपोर्ताज में कथा तत्व नहीं होना चाहिए। तीसरे नंबर तीसरे प्रश्न की अगर हम बात करते हैं साथियों तो रिपोर्ताज में कथा का तत्व नहीं होना चाहिए। आपका चौथा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इकतीसवें प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, इकतीसवां प्रश्न है डायरी लेखन के विषय में कौन सा कथन सुसंगत नहीं है, ठीक है। आपके यहाँ डायरी वाला प्रश्न आया है, डायरी लेखन के विषय में कौन सा कथन सुसंगत नहीं है। इस, इसमें व्यक्ति निरपेक्षता रहती है। साथ ही ये आपका जो प्रश्न आपको पता है जो आपका जनसंचार में से नहीं है, ये प्रश्न जो है आपका वो उसमें निविदा ज्ञापन डायरी वो वाला जो टॉपिक है आपके वो वाला पूरा टॉपिक का वो दे रखा है, उसमें से जो है ये डायरी लेखन के जो है प्रश्न आया है, ठीक है। इसमें व्यक्ति निरपेक्षता नहीं रहती है, या फिर आपका दूसरा ऑप्शन है इसमें तात्कालिक संवेदनात्मक भावों की अभिव्यक्ति होती है। तीसरा ऑप्शन है इसमें समय और स्थान के संदर्भ में अभिव्यक्ति दी जाती है। चौथा ऑप्शन है इसमें लेखक के आत्मीय गुण तथा प्रवृत्तियों की अभिव्यक्ति होती है, ठीक है। तो साथियों अगर यहाँ मैं बात करती हूँ तो इसमें जो है व्यक्ति निरपेक्षता रहती जो कि नहीं रहती है, तो आपका यहाँ पे जो है पहले नंबर का ऑप्शन ही बिल्कुल जो है आपका गलत उत्तर हो जाएगा। तो आपका मतलब गलत है नहीं, ये जो ऑप्शन है ये गलत है, तो आपका यहाँ पे सही उत्तर कौन सा है, पहला नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, परसों तुम्हारे लाडले भाई ने मुझसे मांस पकाने को कहा, घी हांडी में पाव भर से अधिक न था, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। अब सॉरी जब खाने बैठा तो कहने लगा दाल में क्यों घी क्यों नहीं है। यह कथन कथाधारा के किस पाठ से लिया गया है? तो किस पाठ से लिया गया है साथियों आपके यहाँ पे ताई से, या फिर आपका देशभक्त से, घर की बेटी से, या फिर खेल से। तो ये प्रश्न जो है आपके ये जो कथन है ये कहाँ से लिया गया है साथियों, ये आपके बड़े घर की बेटी से लिया गया है। कहाँ से? बड़े घर की बेटी से लिया गया है। तो आपका तीसरे नंबर का ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। थर्टी थ्री नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं, कथाधारा में संकलित कहानी शरणदाता, कौन सी? शरणदाता के पात्र देवेंद्र लाल और रफीउद्दीन घर में बैठकर किसकी आलोचना किया करते थे? किसकी आलोचना किया करते थे साथ ही ये दोनों? ये दोनों आपके देश के वर्तमान की या फिर देश के भविष्य की, मुसलमानों की या फिर राजनेताओं की। तो साथ ही ये किसकी जो है आलोचना किया करते थे? तो ये दोनों जो मिलकर बैठे बैठे ये आपके देश के भविष्य की आलोचना किया करते थे। आपका यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। भीलों में रण झंकार अभी, लटकी कटी में तलवार अभी, भोलेपन में ललकार अभी, आंखों में है अंगार अभी, ठीक है। प्रज्ञा प्रवाह है, प्रज्ञा प्रवाह से उद्धृत उपयुक्त पंक्तियां किस कवि की हैं साथियों? तो प्रज्ञा प्रवाह से उपयुक्त ये पंक्तियां किस कवि की हैं? तो अगर यहाँ हम बात करते हैं मैथिली शरण गुप्त की, या फिर आपके रामधारी सिंह दिनकर की, कन्हैया लाल सेठिया की, या फिर आपके श्याम नारायण पांडे की। तो अगर यहाँ मैं बात करती हूँ आपके तो साथियों आपके श्याम नारायण पांडे की पंक्तियां हैं। किसकी? श्याम नारायण पांडे की पंक्तियां हैं, ठीक है।
अगले प्रश्न की ओर हम बात करते हैं, प्रज्ञा प्रवाह में संकलित पाठ महाकवि जयशंकर प्रसाद निम्नलिखित में से किस विधा की रचना किस विधा की रचना है? रेखा चित्र, आत्मकथा, खंड काव्य या फिर जीवनी। तो आपके जो प्रज्ञा प्रवाह है साथियों, ये आपके एक रेखा चित्र है, ठीक है। प्रज्ञा प्रवाह में संकलित निराला बाई कितना महत्वपूर्ण है प्रज्ञा प्रवाह साथियों, आप देख सकते हो प्रज्ञा प्रवाह है, बिल्कुल आपको याद रखना है प्रज्ञा प्रवाह कितना महत्वपूर्ण है। प्रज्ञा प्रवाह में संकलित निराला बाई नामक संस्मरण के अनुसार निराला निराला जी को अपरा पर कितनी राशि का पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो कितने कितनी राशि का पुरस्कार मिला था साथियों? इक्कीस सौ रुपये, इक्यावन सौ रुपये, सात हजार रुपये या फिर ग्यारह हजार रुपये। तो यहाँ इनको जो है इक्कीस सौ रुपये का पुरस्कार मिला था। कितना? इक्कीस सौ रुपये का, ठीक है। अगला प्रश्न है सैंतीसवें नंबर का, पीयूष प्रवाह में संकलित गौरा नामक रेखा चित्र के अनुसार बछड़े का नाम क्या रखा? तो क्या रखा गया था? रक्तमणि, नीलमणि, लालमणि या फिर आपके नागमणि। तो साथियों यहाँ पे जो है आपके लालमणि राम रखा गया था। किसका? गौरा नामक रेखा चित्र में अनुसार बछड़े का नाम क्या था? लालमणि, ठीक है। अड़तीसवें नंबर का प्रश्न है, एलिफेंटा गुफाएं मुख्यतः किस मत से संबंध है? एलिफेंटा गुफाएं मुख्यतः जो है आपके किस मत से संबंधित है? तो यहाँ अगर हम बात करते हैं आपके अड़तीसवें नंबर के प्रश्न में, तो पहला ऑप्शन है, सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ बौद्ध मत से, शैव मत से, या फिर आपके जैन मत से, या फिर आपके शाक्त मत से। तो साथियों यहाँ पे जो है आपके ये शैव मत से जो है आधार पर है। कौन सी? एलिफेंटा गुफाएं, ठीक है। उनचालीसवें नंबर का प्रश्न है, मान सहित विष खाए के शंभु सहित जगदीश, बिना मान अमृत पिए राहु कटायो शीश, ठीक है। सर्जन में संकलित ये पंक्तियां इनमें से किस कवि की हैं? तो किस कवि की साथियों? रहीम की, कबीर की, कृपाराम की या फिर बिहार की, बिहारी की, सॉरी बिहारी की, ठीक है। तो थर्टी नाइन प्रश्न की अगर मैं यहाँ बात करती हूँ तो इसमें आपके जो पंक्तियां किसकी हैं? ये रहीम की पंक्तियां हैं। किसकी? रहीम की पंक्तियां हैं, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, चालीसवें नंबर का प्रश्न है, तुम्हें मुझसे घृणा है, मेरे स्वभाव से घृणा है, तुम्हारा वातावरण मेरे वातावरण से घृणा करता है, ठीक है। सृजन में संकलित तौलिए एकांकी का यह संवाद किसने किससे कहा था? तो किसने किससे कहा था? मधु ने वसंत से, मधु ने मंगला से, या फिर वसंत ने मधु से, या फिर मधु ने चिंती से। तो साथियों यहाँ अगर हम बात करते हैं तो आपके ये कथन किसने किससे कहा था? तो ये आपके जो संवाद है वसंत ने मधु से कहा था, ठीक है। तो आपका यहाँ पे तीसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठेले पर हिमालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ठीक है। इसमें धर्मवीर भारती ने शिमला और स्वीडन के सौंदर्य की तुलना की है। इसमें शुक्ल जी ने श्रीनगर और मनाली का वर्णन किया है। इसमें बंबई के बहाने दार्जिलिंग का सौंदर्य वर्णन है, या फिर इसमें धर्मवीर भारती ने कौसानी क्षेत्र की सुंदरता का वर्णन किया है। तो साथियों यहाँ पे जो अगर हम बात करते हैं तो इसमें धर्मवीर भारती ने कौसानी क्षेत्र की सुंदरता का वर्णन किया है। आपके यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न की मैं बात करती हूँ, फोर्टी टू नंबर का प्रश्न है साथियों, महाराणा प्रताप की सेना में शामिल होने वाले बीलू राणा पूंजा किस क्षेत्र के रहने वाले थे? आलोक में संकलित पाठ के आधार पर बताइए। संकलित पाठ के आधार पर बताइए तो साथ ही मेरपुर गोगुंदा का गोगुंदा, या फिर आपके मेरपुर जाडोल, या फिर आपके मेरपुर खमनोर, या फिर आपके मेरपुर पानरवा। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं आपके, तो ये कहाँ के रहने वाले थे? मेरपुर पानरवा के रहने वाले थे, ठीक है, मेरपुर पानरवा के रहने वाले थे। तो आपका यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। फोर्टी थ्री नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ और कब हुआ? आलोक में संकलित पाठ के आधार पर बताइए। वाराणसी में 19 नवंबर 1835 को, या फिर ग्वालियर में 19 नवंबर 1836 को, कानपुर में 19 नवंबर 1834 को, या फिर झांसी में 19 नवंबर 1833 को, ठीक है। तो साथियों ये कब हुआ था? तो आपके यहाँ पे मैं अगर बात करती हूँ तो वाराणसी में 19 नवंबर 1835 को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था? वाराणसी में उन्नीस नवंबर 1835 को, ठीक है। तो आपका यहाँ पे पहले नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। अगला प्रश्न है, आलोक में संकलित निबंध विष पिया अमृत दिया के रचनाकार इनमें से कौन से हैं? तो पहला ऑप्शन है यमुना शंकर, दूसरा ऑप्शन है प्रभा शंकर, तीसरा ऑप्शन है हितेश शंकर, या फिर चौथा ऑप्शन है लाल शंकर, ठीक है। तो आपके यहाँ अगर मैं बात करती हूँ चौवालीसवें नंबर प्रश्न के बारे में, तो आपके हितेश शंकर हैं, इसके रचनाकार कौन है? हितेश शंकर, ठीक है। तीसरे नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे सही माना जाएगा। बाबूजी चतुर सिंह ने निम्नलिखित में से किसके पीछे मनुष्य जन्म नहीं खोने का संदेश दिया है? अपराध में संकलित दोहे के आधार पर बताइए, ठीक है। पहला ऑप्शन है जमीन जायदाद, दूसरा ऑप्शन है धन दारा, तीसरा ऑप्शन है शान शौकत और चौथा ऑप्शन है मान सम्मान। तो साथियों अगर यहाँ हम बात करते हैं इसमें सही ऑप्शन, तो आपका यहाँ पे दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल धन दारा जो है आपके अपराध में संकलित दोहे के आधार पर आपका कौन सा है? धन दारा, ठीक है। धन और दारा को खोने का संदेश यहाँ पे दिया गया था। दूसरा नंबर का ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल आपका जो है सही उत्तर हो जाएगा। छियालीसवें प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, अपरा में संकलित निबंध काल चक्कर के लेखक मिश्र जी ने पहला चौमासा किसे कहा था? तो पहला चौमासा किसे कहा था साथियों? गर्मी को, या फिर वसंत को, शीतकाल को, या फिर पावस को कहा था। तो साथियों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो आपके यहाँ पे गर्मी को जो है पहला चौमासा कहा था, ठीक है, किसने? मिश्र जी ने। अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, फोर्टी सेवन नंबर का प्रश्न है आपके सामने, अपरा में संकलित भारतीय नारी नामक निबंध में स्वामी विवेकानंद के अनुसार आर्यों के नारी विषयक विचार इनमें से किस विकल्प में है? तो अगर हम पहले ऑप्शन की ओर बात करते हैं, आर्य लोग नारी की उपस्थिति को उपासना विधि में गौर विघ्न स्वरूप मानते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन है आर्यों के अनुसार सहधर्मिणी के बिना पुरुष कोई धार्मिक कार्य नहीं कर सकता। तीसरा ऑप्शन है आर्यों के अनुसार स्त्री को किसी प्रकार के कर्म धर्म कर्म का अधिकार नहीं है। और चौथा ऑप्शन है आपके सामने आर्यों के अनुसार नारी के लिए आहार हेतु पक्षी मारना भी निषिद्ध है, ठीक है। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं तो अपरा में संकलित नारी भारतीय नारी नामक निबंध में स्वामी विवेकानंद के अनुसार आर्यों के नारी विषयक विचार इनमें से किस विकल्प में है? ठीक है, तो 47 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ आपके आर्यों के अनुसार सहधर्मिणी के बिना पुरुष को पुरुष कोई धार्मिक कार्य नहीं कर सकता। यहाँ आपका जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही माना जाएगा। 48 नंबर के प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, अनोखी परीक्षा अपरा में ओगड़ बाबा ने दो भाइयों को अपना शिष्य नहीं बनाने का कारण क्या कारण बताया था? ठीक है, पहला ऑप्शन है क्योंकि अधिक शिष्य होने पर आश्रम का खर्चा बढ़ जा बढ़ जाने की संभावना थी। दूसरा ऑप्शन है क्योंकि अधिक शिष्य बनाने पर शिक्षण और आवास की समुचित व्यवस्था संभव नहीं थी। तीसरा ऑप्शन है क्योंकि अधिक शिष्य बनाने पर बड़े से बड़े पंथ का भी पतन होने में देर नहीं लगती। और चौथा ऑप्शन है क्योंकि अधिक शिष्य बनाने पर अराजकता की स्थिति पैदा हो सकती थी। तो साथ ही आपके 48 नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ आपका जो है कौन सा अधिक से अधिक शिष्य बनाने पर बड़े से बड़े पंथ का भी पतन होने में देर नहीं लगती। आपका जो है यहाँ पे तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। अगले प्रश्न की ओर मैं बात करती हूँ, 49 नंबर का प्रश्न है, मंदाकिनी पुस्तक में संकलित निबंध राष्ट्र का स्वरूप के लेखक का नाम क्या है? ठीक है, मंदाकिनी पुस्तक में संकलित निबंध राष्ट्र का स्वरूप के लेखक का नाम क्या है? डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। दूसरा ऑप्शन है राम वृक्ष बेनीपुरी। तीसरा ऑप्शन आपके सामने एकनाथ रानाडे और चौथा ऑप्शन है सेवाल सत्यार्थी। ठीक है, तो 49 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपके जो है उसका लेखक का नाम क्या था? डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। पहला नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे जो है बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। 50 नंबर का प्रश्न है, जुलस जुलसती लू के साथ दुहरे होते यूकेलिप्टस और कैजुरिना के पेड़, दरकती गुलाब की क्यारियां और सूखे पत्तों से ढका लोन। इस मौसम में वैसे भी मन एक अजीब सी ऊब बल्कि मनहूसियत से भर जाता है। ये पंक्तियां मंदाकिनी पुस्तक के किस पाठ से ली गई हैं? तो किस पाठ से ली गई हैं? सुभद्रा, पहला ऑप्शन है आपके सुभद्रा, दूसरा ऑप्शन है यात्रा एक पावन तीर्थ की, तीसरा ऑप्शन है गेहूं बनाम गुलाब और चौथा ऑप्शन है आपके सामने निर्वासित। तो अगर यहाँ मैं बात करती हूँ साथियों पचासवें नंबर के ऑप्शन में, सॉरी प्रश्न में, तो आपके यहाँ पे जो है ये किस पार्ट से ली गई थी? तो आपके ये जो है निर्वासित पार्ट से ली गई थी। ठीक है, कौन से? निर्वासित पार्ट से ली गई थी। आपका यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। इक्यानवा इक्यावन नंबर का प्रश्न है, भोर का तारा एकांकी की पात्र एकांकी की पात्र छाया के अनुसार प्रत्येक पुरुष के स्त्री प्रत्येक पुरुष के लिए स्त्री प्रत्येक पुरुष के लिए स्त्री इनमें से क्या है? ठीक है, तो कल्पना है या फिर आपकी कविता है, देवी है या फिर आपकी श्रृंगार मूर्ति है। तो अगर यहाँ मैं बात करती हूँ तो क्या है साथियों उनके लिए, तो वो क्या है? कविता है। ठीक है, आपके यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अगर साथ ही आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। मैं आपको जो है ये आपके पेपर की जितने भी पुराने पेपर आपके 2022 से लेकर, ठीक है, 22 से लेकर आपके जो है 22 में हुआ था, एक आपके 20 में हुआ था, एक आपके जो है शायद 16 में ऐसा या ऐसा हुआ था 2016 में, और आपके यहाँ 2020 में हुआ था। तो ये तीनों आपके पेपर 1st Grade के आपके संस्कृत डिपार्टमेंट वाले और आपके जो नॉर्मल पेपर आपके जो है दोनों आप मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगी। अगर आपको चाहिए तो आप वहां से डाउनलोड करके आराम से फिर दोबारा प्रश्न देख सकते हो, ठीक है। पान ब्रह्मा के तेज का कैसा है उन्मान, कहिबो को शोभा नहीं देखा ही परमान। सरयू में संकलित उक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? तो तुलसीदास की हैं या फिर आपके रहीम की हैं, कबीर की हैं या फिर सेनापति की हैं। तो साथियों अगर यहाँ हम बात करें तो आपके ये किसकी पंक्तियां हैं? बावन में आपके 52 नंबर का प्रश्न है, तो इसमें आपकी पंक्तियां किसकी हैं? कबीर की पंक्तियां हैं। अगले प्रश्न की ओर हम बात करते हैं। 53 नंबर का प्रश्न आपके सामने, आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राण पर। सरयू में संकलित राम की शक्ति पूजा से उद्धृत उक्त कथन किसका था? साथ ही ये उक्त कथन किसका है? लक्ष्मण का है या फिर आपके सुग्रीव का है, हनुमान का है या फिर आपके जाम्बवान का है? तो साथ ही ये कथन किसका है आपके? तो यहाँ मैं बात करती हूँ ये कथन आपके जाम्बवान का था। किसका? जाम्बवान का। चौथा नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। अगला प्रश्न है 54 नंबर का, सरयू में संकलित परसाई जी के व्यंग्यात्मक निबंध में क्रांति का सबसे बड़ा दुश्मन किसे बताया गया है? तो किससे बड़ा बताया गया है? वाइफ को या फिर मदर इन लॉ को, सिस्टर इन लॉ को या फिर फादर इन लॉ को? तो साथ ही यहाँ पे जो है सबसे बड़ा दुश्मन किसे बताया गया है आपके? तो यहाँ आपके मदर लॉ को सबसे, मदर इन लॉ को जो है सबसे बड़ा दुश्मन बताया गया था, ठीक है। मदर, मदर इन लॉ का मतलब सासू माँ, ठीक है, सासू माँ। सिस्टर इन लॉ ननद हो गई, फादर इन लॉ ससुर जी हो गए। आगे मैं बात करती हूँ पचपन आपकी फिफ्टी फाइव नंबर का प्रश्न है, सरयू में संकलित रचना सिस्टर इन लॉ आपके साली, सॉरी यहाँ पे आपके साली होती है, ठीक है। सरयू में संकलित रचना अलोपी का रचनाकार इनमें से कौन है? ठीक है, सबसे अलोपी का रचनाकार इनमें से कौन है आपके? भगवती प्रसाद वाजपेयी, दूसरा ऑप्शन है नरेश मेहता, तीसरा ऑप्शन है महादेवी वर्मा और चौथा ऑप्शन आपके श्रीधर पराड़कर, ठीक है, पराड़कर, ठीक है। पचपनवें नंबर के प्रश्न में अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो आपके यहाँ पे सरयू में संकलित अलोपी का रचनाकार इनमें से कौन है? तो साथियों महादेवी वर्मा है, ठीक है। तीसरे नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। छप्पनवें नंबर का प्रश्न है, आदिकालीन साहित्य से संबंधित आदिकालीन साहित्य से संबंधित इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? दोहा आदिकालीन अपभ्रंश साहित्य का प्रमुख छंद है। दूसरा ऑप्शन है दोहा कोशों और चर्यागीतों की भाषा शैली में कोई अंतर नहीं है। आपके यहाँ से जो है साथियों आदिकाल के प्रश्न की शुरुआत, अब आपके आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल के प्रश्नों की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है। तो आपके जहाँ आदिकाल के प्रश्न है तो आपके ये आदिकाल का है, ये आदिकाल का प्रश्न है, ये आदिकाल का प्रश्न है, ये आदिकाल का प्रश्न है, ठीक है। चारों प्रश्न आपके आदिकाल के हैं। तो आपके आदिकालीन साहित्य से संबंधित इनमें से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? दोहा आदिकालीन अपभ्रंश साहित्य का प्रमुख छंद है। दोहा कोशों और चर्यागीतों की भाषा शैली में कोई अंतर नहीं है। तीसरा ऑप्शन है चर्यापद एक प्रकार के गीत होते हैं जो सामान्यतः अनुष्ठान के समय गाए जाते हैं। आदिकालीन बौद्ध सिद्धों ने दोहों कोशों के साथ साथ चर्यापदों की रचना भी की थी। तो साथियों यहाँ आपका जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन दोहा कोशों और चर्यागीतों की भाषा शैली में कोई अंतर नहीं है, ये जो है आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। 57 नंबर के प्रश्न की ओर अगर मैं बात करती हूँ, रचना और रचनाकार की दृष्टि में कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, ठीक है। प्रबंध चिंतामणि विनय चंद्र सूरी, पाहुड दोहा राम सिंह का, ये बिल्कुल सही है। आपके भविष्य कहा धनपाल का, नेमिनाथ चरियु हरिभद्र सूरी और आपका प्रबंध चिंतामणि विनय विनय चंद्र सूरी। तो अगर यहाँ मैं बात करती हूँ आपके नेमिनाथ चरियु हरिभद्र सूरी बिल्कुल सही है, प्रबंध चिंतामणि विनय चंद्र सूरी जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे गलत है, ठीक है। कौन सा पहले नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे प्रबंध चिंतामणि किसका साथियों? मेरू तुंग, तुंग का, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है पहले नंबर का ऑप्शन बिल्कुल गलत उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, हिंदी साहित्य का आरंभ छह सौ तिरानवे ईस्वी से मानने वाले इतिहासकार इनमें से कौन से हैं? बहुत बहुत बार पूछा गया है ये प्रश्न, तो मोस्ट आपके से मान लो एग्जाम की दृष्टि से ये काफी बार पूछा गया है कि हिंदी साहित्य का आरंभ छह सौ तिरानवे ईस्वी से मानने वाले इतिहासकार इनमें से कौन से हैं? रामचंद्र शुक्ल जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, रामकुमार वर्मा या फिर डॉक्टर नगेंद्र। तो 58 नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ, डॉक्टर रामकुमार वर्मा जो है छह सौ तिरानवे ईस्वी से जो है हिंदी साहित्य का आरंभ मानते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ पे तीसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर मैं बात करती हूँ, 59 नंबर के प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, 59 नंबर का प्रश्न है, राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का प्रथम कवि इनमें से किसे माना है, ठीक है। तो हिंदी का प्रथम कवि इनमें से किसे माना है साथियों? पुष्य को या फिर आपके शालिभद्र सूरी को, कण्हपाद को या फिर आपके सरहपाद को। तो साथियों आपके जो राहुल सांकृत्यायन है या आपके सरहपाद को जो है हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं। बहुत सरल सरल प्रश्न आए हैं साथियों, आपके आदिकाल के बिल्कुल सरल प्रश्न आए हैं। अगर आप चाहो तो इसमें से एक प्रश्न भी आपका गलत नहीं होना चाहिए। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य के आदिकाल यानी प्रारंभिक काल को किस नाम से और किन नामों से संबोधित किया है? तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने जो है साथियों आपके यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ तो किन नामों से संबोधित किया है? सिक्सटी नंबर का प्रश्न है, प्रारंभिक काल या संधि काल, आदिकाल या वीर काल, सिद्ध सामंत काल या फिर संधि काल एवं चरण काल। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधि काल एवं चरण काल कहा था, ठीक है। कौन सा? संधि काल एवं चरण काल।
अगले प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं साथियों, कितने प्रश्न जो आपके आदिकाल से संबंधित आए हैं देखना आपके सामने मैं बताती हूँ। यहाँ पे आपके छप्पन, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, चार तो ये हो गए आपके। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ पाँच और छः, ठीक है, छह प्रश्न तो आपके यहाँ हो गए। इसके बाद अगर आगे मैं बात करती हूँ आपके यहाँ पे एक कथन से संबंधित आए हैं सात और नागरिक प्रचारण सभा काशी आठ, ठीक है, यह भी आपके आदिकाल से संबंधित है। इसके बाद आपके नौ, ठीक है, दस, दस प्रश्न हो गए जो आपके आदिकाल से संबंधित प्रश्न आए हैं और एक साथ आपको देखने को मिल रहे हैं। हो सकता है आगे और भी प्रश्न हो आपके आदिकाल के। अभी तक आपके जो है यहाँ दस प्रश्न आपके किसके हैं, आदिकाल के हैं, ठीक है। हम बात कर रहे हैं 61 नंबर के प्रश्न के बारे में। आदिकाल के कवि सरहपाद की काव्य परंपरा में विकसित नाथ पंथ के हठ योग का पल्लवन आगे चलकर इनमें से किस कवि में हुआ है? तो आगे चलकर इनमें से किस कवि में हुआ है साथ ही पहले भी पूछा गया प्रश्न है, तो आपको फिर से एग्जाम की दृष्टि से याद रखना है, ठीक है। तो आपके यहाँ जायसी में, तुलसी में, कबीर में या फिर देवसेन में। तो साथियों ये जो है आपके आगे चलकर किसमें हुआ था? तो आपके कबीर में जो है पल्लवन हुआ था, ठीक है। तो आपका यहाँ पे तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही है। अभी फिलहाल हाल ही में आपके ugcnet में पूछा गया था यही प्रश्न सेम आपके, ठीक है। तो आपको फिर से ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है 62 नंबर का, बौद्ध धर्म के सिद्धांतों में देश की बदलती हुई परिस्थितियों ने जिन नवीन भावनाओं की सृष्टि की उन्हीं के परिणाम स्वरूप सिद्ध साहित्य की रूपरेखा तैयार हुई। सिद्ध साहित्य के प्रादुर्भाव विषयक यह कथन इनमें से किसका है? तो किसका है साथियों? रामकुमार वर्मा का या फिर धीरेन्द्र वर्मा का, गणपति चंद्र गुप्त का या फिर मिश्र बंधुओं का। तो 62 नंबर के प्रश्न की अगर मैं यहाँ बात करती हूँ तो ये आपके डॉक्टर रामकुमार वर्मा का कथन है, ठीक है। दूसरे नंबर का, सॉरी पहले नंबर का ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 63 नंबर का प्रश्न है, नागरी प्रचारणी सभा का, काशी, ठीक है। नागरी प्रचारणी सभा काशी से प्रकाशित पृथ्वीराज रासो के संस्करण को प्रमाणिक मानने वाले विद्वान इनमें से कौन है, ठीक है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। हर बार आपको जो है प्रमाणिक, अर्ध प्रमाणिक और अप्रमाणिक वाले जो है आपके इसमें से आपको हर बार एक ना एक प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलता है, तो आपको बिल्कुल एग्जाम की दृष्टि से ध्यान रखना है, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी या फिर आपके कर्नल जेम्स टोड, इन्होंने जो है आपके पृथ्वीराज रासो को जो है प्रमाणिक मानना है, या फिर श्यामल दास या फिर गौरी शंकर हीराचंद ओझा। तो अगर साथियों यहाँ मैं बात करती हूँ आपके 63 नंबर के प्रश्न के बारे में, तो आपके यहाँ पे कर्नल जेम्स टोड है, इन्होंने जो है पृथ्वीराज रासो को आपके प्रमाणिक मानना था। किसने? कर्नल जेम्स टोड ने, ठीक है। इसके बाद आगे मैं बात करती हूँ, अगला प्रश्न है 64 नंबर का, भरतेश्वर बाहुबली रास इनमें से किस आ, किस काव्यधारा का ग्रंथ है, ठीक है। भरतेश्वर बाहुबली रास आपके जैन साहित्य का या फिर रासो साहित्य का, सिद्ध साहित्य का या फिर आपके नाथ साहित्य का, ठीक है। आपके नाथ साहित्य में साथियों आपके जो है एक तो आपके मत्स्येंद्र नाथ और एक आपके गोरखनाथ आ जाते हैं, ठीक है। नाथ साहित्य का तो है नहीं है, तो बाकी आपके किसके हैं? चौसठ नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे, तो ये आपके जैन साहित्य से संबंधित है, ठीक है। किस काव्यधारा का है? जैन काव्यधारा का। आपके ये ग्यारह प्रश्न हो गए किसके?
सॉरी आपके दस प्रश्न हो गए थे, यहाँ पे हमने इन सबको काउंट कर लिया था। सिक्सटी फाइव नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना शिलांकित है? ठीक है, कौन सी रचना जो है आपके शिलांकित है? वर्ण रत्नाकर, वसंत विलास, उक्ति व्यक्ति प्रकरण या फिर राहुल वेल। तो कौन सी रचना आपकी शिलांकित है साथियों? राहुल वेल। ठीक है, बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न, आपको फिर से एग्जाम की दृष्टि से ध्यान रखना है। सिक्सटी सिक्स नंबर का प्रश्न है, खेती न किसान को, भिखारी को न भीख बलि, बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी। तुलसीदास की ये पंक्तियां उनकी किस काव्य की काव्य रचना से हैं? ठीक है, उनकी किस रचना से हैं? दोहावली से या फिर रामचरितमानस से, कवितावली से या फिर आपके गीतावली से। तो साथियों ये तुलसीदास की जो पंक्तियां हैं ये किस जो है उनकी रचना से, किस रचना से हैं? तो आपके यहाँ मैं बात करती हूँ ये आपके उनकी कवितावली से संबंधित हैं। किससे? कवितावली से हैं। ठीक है, तीसरे नंबर का ऑप्शन यहाँ पे आपके सही उत्तर हो जाएगा। मध्यकालीन संत काव्य पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव नहीं है? नाथ साहित्य का, उपनिषद का, अद्वैत दर्शन का या फिर जैन साहित्य का। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं तो किसका जो है यहाँ पे जो है प्रभाव नहीं है? यहाँ आपके जैन साहित्य का जो है प्रभाव नहीं है। कहाँ पे? मध्यकालीन संत काव्य धारा पर। ठीक है, जो यहाँ आपके जो किसका जैन साहित्य का प्रभाव नहीं है। सिक्सटी एट नंबर का प्रश्न है, कबीर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कबीर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, कबीर के काव्य में दाम्पत्य के द्योतक प्रतीकों का सुंदर प्रयोग हुआ है। कबीर सॉरी काव्य रचना कबीर का प्रथम लक्ष्य था। कबीर के काव्य में रहस्यवाद मिलता है या फिर कबीर ने समाज में व्याप्त पाखंड का पुरजोर विरोध किया है। तो यह अगर हम बात करते हैं साथियों तो आपके यहाँ पे जो है कबीर के संदर्भ में आपके कबीर काव्य रचना कबीर का प्रथम लक्ष्य था नहीं था साथियों, आपका यहाँ पे जो है यही बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। ठीक है, संत काव्य के संदर्भ में कौन सा कथन गलत गलत है? ठीक है, संत काव्य आत्मानुभूति पर अधिक बल देता है। दूसरा ऑप्शन है संत काव्य में धार्मिक रूढ़ियों और परंपराओं के अंधानुकरण का विरोध है। तीसरा ऑप्शन है संत काव्य में शास्त्रीय ज्ञान को परम आवश्यक माना गया है। और चौथा ऑप्शन है संत काव्य की भाषा जन सामान्य की भाषा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो आपके कौन सा कथन गलत है साथियों संत काव्य के संबंध में? तो आपके संत काव्य में शास्त्रीय ज्ञान को परम आवश्यक माना गया है, नहीं माना गया है, सूफी जो काव्य है उसमें माना गया है। ठीक है, शास्त्रीय ज्ञान को। तो आपका तीसरा नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सेवेंटी नंबर का, सूफी प्रेमाख्यान को प्रेमाख्यानक काव्य के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, असत्य कथन पूछा गया है। आचार्य शुक्ल के अनुसार प्रेमाख्यानक काव्य में नायिका की अपेक्षा नायक के विरह को अधिक महत्व दिया गया है। दूसरा ऑप्शन है सूफी काव्य अधिकांशतः मुक्तक रूप में लिखे गए थे। ठीक है, तीसरा ऑप्शन है सूफी काव्य में कथानक रूढ़ियों का प्रयोग मिलता है। तो साथियों और चौथा ऑप्शन है सूफी काव्यों में ऐतिहासिक अनैतिहासिक पात्रों की गाथाओं के साथ साथ रचयिताओं की कल्पना शक्ति का भी योग न्यूनाधिक मात्रा में रहा है। तो आपके यहाँ पे जो है कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य कथन पूछा साथियों, तो सूफी काव्य अधिकांशतः मुक्तक रूप में लिखे गए थे, तो जो कि आपके यहाँ गलत है, ठीक है, मुक्तक रूप में नहीं लिखे गए थे सूफी आख्यान के जो, ठीक है। सेवेंटी वन नंबर का प्रश्न है आपका जो है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रचना और रचनाकार की दृष्टि से गलत है, ठीक है। तो आपका मरगावती, कुतुबन, पद्मावत के मलिक मोहम्मद जायसी, आखिरी कलाम मुल्ला दाऊद और आपके मधुमालती मंजन। तो आपका यहाँ अगर हम बात करते हैं सेवेंटी वन, तो आपके आखिरी कलाम जो आपके यहाँ गलत है, ठीक है, आखिरी कलाम गलत है, बाकी मरगावती कुतुबन सही है, मधुमालती मंजन, पद्मावत के मलक मोहम्मद जायसी, आपका आखिरी कलाम जो है किसकी, मुल्ला दाऊद की। मुल्ला दाऊद की रचना कौन सी है साथियों? चंदायन है। कौन सी? चंदायन है, ठीक है। तो आपको मुल्ला दाऊद की रचना आखिरी कलाम नहीं है, ठीक है। सेवेंटी टू नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन पूछा गया है साथियों, सत्य और असत्य कथन वाले प्रश्न इतने पूछे जाते हैं कि आपको ध्यान रखना है, ठीक है। निर्गुण भक्ति में विश्वात्मा प्रभु के विश्वव्यापी अस्तित्व में आस्था प्रकट की गई है। दूसरा ऑप्शन है निर्गुण भक्त वर्ण व्यवस्था के पक्षधर नहीं थे। तीसरा ऑप्शन है निर्गुण भक्ति में लीला का महात्म्य है। और चौथा ऑप्शन है निर्गुण भक्त सत्य के शोधक है, ठीक है। अगर यहाँ मैं बात करती हूँ आपके सामने, तो यहाँ आपके निर्गुण भक्ति में लीला का महात्म्य है, जो कि आपका गलत गलत ऑप्शन है, ठीक है। सेवेंटी थ्री नंबर का प्रश्न, रचनाकार और रचना की दृष्टि से इनमें से कौन सा विकल्प गलत है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है वेली कृष्ण रुक्मणी री आपको चतुर्भुज दास की, या फिर आपके ध्यान मंजरी, ध्यान मंजरी आपके अग्रदास की है, ठीक है। ध्यान मंजरी किसकी है? आपके अग्रदास की है, बिल्कुल सही है। भक्तमाल के नाभादास हैं, आपके बरवे नायिका बेद रहीम की बिल्कुल सही है। आपके वेली कृष्ण रुक्मणी री, आपका यही जो प्रश्न आपका बिल्कुल गलत उत्तर माना जाएगा। कौन सा? वेली कृष्ण रुक्मणी री ये आपके किसकी है? पृथ्वीराज राठौड़ की है, ठीक है। अगले प्रश्न की अगर हम बात करते हैं सेवेंटी फोर नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से कवि अष्टछाप के कवि नहीं है, ठीक है। कृष्णदास, कुंभन दास, दामोदर दास और चीत स्वामी। तो आपकी जो है अष्टछाप के कवि, ये बिल्कुल इसमें से हर बार एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, कौन से अष्टछाप के कवियों में से, तो आपको जरूर ध्यान रखना है अष्टछाप के कवियों की आपको डिटेल और विशेषता अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है अष्टछाप का कवि इनमें से कौन सा नहीं है। तो आपके यहाँ पे दामोदर दास जो है आपके अष्टछाप के कवि नहीं है, ठीक है। सेवेंटी फाइव नंबर का प्रश्न है, सेवेंटी फाइव नंबर का प्रश्न है, कृष्ण भक्ति काव्य के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, कृष्ण भक्ति काव्य के संदर्भ में पूछा गया कि कौन सा कथन जो है आपके असत्य है। भगवत कृपा की प्राप्ति के लिए सूर की भक्ति पद्धति में अनुग्रह का प्राधान्य है। नंददास ने भंवर गीत नामक ग्रंथ की रचना की थी। राधा वल्लभ संप्रदाय में राधा का न्याय, गौण तथा कृष्ण का स्थान प्रधान तथा उच्च माना गया है। ठीक है, और चौथा ऑप्शन है सखी संप्रदाय का प्रवर्तन स्वामी हरिदास द्वारा किया गया है। अगर आप यहाँ सेवेंटी फाइव नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो राधा वल्लभ संप्रदाय में राधा का स्थान गौण तथा कृष्ण का स्थान प्रधान तथा उच्च माना गया। आपका ये वाला ऑप्शन है जो बिल्कुल गलत है। इसमें राधा का स्थान जो है आपके उच्च माना गया और जो है आपका ये ऑप्शन है गलत है। ठीक है, कौन सा? तीसरे नंबर का। सेवेंटी सिक्स नंबर का प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ केशव रचित नहीं है? ठीक है, कौन सा ग्रंथ है जो आपका केशव रचित नहीं है? विज्ञान गीता कौन सी रचना है जो केशव की नहीं है? सीधा सीधा प्रश्न ये कि जो आपके केशव की रचना कौन सी इसमें से नहीं है। ये आपका रीति काल से संबंधित प्रश्न है। इतनी देर आपके जो है भक्ति काल से संबंधित प्रश्न थे। कितने आ, कितने प्रश्न आपके भक्ति काल से थे साथियों? अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे तो आपके यहाँ प्रश्नों की संख्या काउंट करते हैं हम एक बार। यहाँ तक हमने बात की थी, यहाँ तक, ठीक है। आपका जो है ये प्रश्न आपके आ, किसका है? भक्ति काल का एक, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ आपका दो, सॉरी ये आपके ना जो है आदिकाल का है, ठीक है। सन ये भक्ति काल का दो तीन चार, ठीक है, चार प्रश्न ये हो गई। इसके बाद अगर हम बात करते हैं आगे, ये पांचवा प्रश्न ये हो गया था, छठा प्रश्न आपका ये हो गया, ठीक है। छह प्रश्न, सात आठ नौ और दस, ठीक है, दस प्रश्न हो गए, ग्यारह और आपके ये बारह, ठीक है। बारह प्रश्न जो है आपके, सॉरी ग्यारह प्रश्न जो है आपके किससे? भक्ति काल से आए हैं आपके, और दस प्रश्न कौन से हैं आपके? आदिकाल से आए हैं अब तक, ठीक है। आगे और अगर कोई प्रश्न मिल जाता है आपको देखने के लिए तो आप देख सकते हो कि आदिकाल में से दस प्रश्न आते हैं। लगभग आपको अंदाजा लगाना कि आदिकाल में से दस प्रश्न, भक्ति काल में से दस प्रश्न, रीति काल में से दस प्रश्न और आपको आधुनिक काल में से भी कम से कम दस से पंद्रह प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। आधुनिक काल में से शायद दस से बीस प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि गद्य वाला भाग जो है आपके आधुनिक काल में पूरा ही आ जाता है, ठीक है। सेवेंटी सेवन सिक्स नंबर का प्रश्न था, निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ केशव रचित नहीं है? कौन सी रचना जो केशव की नहीं है? विज्ञान गीता, छंदमाला, भाषा भूषण या फिर जहांगीर जस चंद्रिका। तो कौन सी रचना जो है आपके केशव की नहीं है? सेवेंटी सिक्स नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करें साथियों यहाँ पे, तो आपके जो है भाषा भूषण जो है आपके केशव की रचना नहीं है। कौन सी? भाषा भूषण, ठीक है। अगला प्रश्न है सेवेंटी सेवन नंबर का, हिंदी साहित्य के उत्तर मध्य काल को अलंकृत काल कहने वाले विद्वान इनमें से कौन से हैं? ठीक है, मिश्र बंधु या फिर आपके विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, रामचंद्र शुक्ल या फिर नगेंद्र। तो उत्तर मध्य काल को अलंकृत काल किसने कहा था साथियों? तो आपके ये कहने वाले कौन है? आपके मिश्र बंधुओं ने जो है आपके अलंकृत काल कहा था, ठीक है। पहला नंबर का ऑप्शन ही आपका यहाँ पे सही उत्तर माना जाएगा। सेवेंटी एट नंबर का प्रश्न है।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रचना और रचनाकार की दृष्टि से गलत है? ठीक है, कवि कुल कंठाभरण दूल्हे की बिल्कुल सही है, रस सारांश भिखारी दास, श्रृंगार सागर आलम की, रस रहस्य कुलपति मिश्र की। तो 78 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो आपके रस सारांश भिखारी दास की सही है, रस रहस्य कुलपति मिश्र की सही है, आपके श्रृंगार सागर जो है आपके आलम की नहीं है। तो साथियों आपका यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का ऑप्शन ही बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कवि रीतिमुक्त काव्यधारा का नहीं है? रीतिमुक्त काव्यधारा का नहीं है तो आपके ठाकुर, बोधा, आलम और भिखारी दास। भिखारी दास जो है आपके यहाँ पे रीति काव्यधारा का कवि नहीं है। ठाकुर, बोधा, आलम, ठीक है, और आपके घनानंद, घनानंद हो गए, द्विजदेव हो गई, घनानंद और द्विजदेव, ठीक है, और द्विजदेव, ये सब किसके हैं? आपके रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि हैं। ठीक है, तो आपका यहाँ पे चौथा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 80 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं और उनके रचनाकारों के साथ सम्मिलित कीजिए। रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सम्मिलित कीजिए कि एक तरफ आपको रचना दी गई है, एक तरफ आपको रचनाकार के नाम दिए गए हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर हम यहाँ बात करते हैं आपके कवि कुल कल्पतरु, ये किसकी रचना है साथियों? तो कवि कुल कल्पतरु आपके जो है ये आपके चिंतामणि की रचना है। ठीक है, चिंतामणि की किसकी है? कवि कुल कल्पतरु चिंतामणि की रचना है। तो पहले में आपके तीसरा, पहले में आपके तीसरा ललित ललाम किसकी है? आपके मतीराम की है, आप बिल्कुल देख सकते हो। शिवा बावनी किसकी है? आपके शिवा बावनी किसकी है साथियों? आपके अगर यहाँ मैं बात करती हूँ तो तीसरे नंबर के ऑप्शन में आपके भूषण की है। किसकी है? भूषण की। तो आपका पहला, और काव्य निर्णय किसकी है? भिखारी दास की। तो आपके पहले में तीसरा, पहले में तीसरा आपके आपके इसमें कट गया, पहला ऑप्शन यही नहीं है, ये भी कट गया आपके, आपके इसमें ये कट गया आपका, आपके दूसरा नंबर का ऑप्शन जो आपका बिल्कुल साथ है। पहला आप एक रचना से भी आप पता लगा सकते हो कि इसमें कौन सा आंसर सही हो सकता है। कवि कुल कल्पतरु चिंतामणि की पहले में तीसरा, दूसरे में चौथा ललित ललाम मतीराम की बिल्कुल सही है, तीसरे में पहला शिवा बावनी आपके भूषण की बिल्कुल सही है, और आपके चौथे में दूसरा काव्य निर्णय भिखारी दास की। ठीक है, तो आपका यहाँ पे जो है दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगर किसी को एक रचना भी याद है तो वो आराम से इस प्रश्न का आंसर कर सकता था। रीति मुक्त कवियों के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? रीति मुक्त कवियों के प्रेम वर्णन में विरह व्यथा प्रधान है। रीति मुक्त कवियों ने प्राचीन काव्य परंपरा को बड़ी गहराई से ग्रहण किया है। रीति मुक्त कवियों ने रीतिबद्ध जैसी कवियों जैसी इंद्रिय वासना नहीं है। और आपके रीतिमुक्त काव्य में कवियों की प्रेमानुभूति को आत्मा अभिव्यक्ति की शैली में स्थान प्राप्त हुआ है। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं 81 नंबर प्रश्न के बारे में, तो साथियों आपके यहाँ पे रीति मुक्त कवियों ने प्राचीन काव्य परंपरा को बड़ी गहराई से ग्रहण किया था, आपका जो है ये कथन गलत है। ठीक है, कौन सा? दूसरे नंबर का।
82 नंबर का प्रश्न है, रीतिकाल के कवि रसलीन का लिखा ग्रंथ इनमें से कौन सा है? तो रसलीन का रसलीन की रचना कौन सी है साथियों? इसमें अगर मैं बात करती हूँ 82 नंबर के प्रश्न में तो आपके रसलीन की रचना अंग दर्पण, आपका पहला पहले नंबर का ऑप्शन ही है जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अंग दर्पण किसकी है? आपके रसलीन की रचना है, ठीक है। 83 नंबर का प्रश्न है, इनमें से कवि देव का देव की रचना कौन सी, देव का लिखा ग्रंथ है पर देव की रचना कौन सी है? तो देव की रचना कौन सी है साथियों? आपके भाव विलास, भवानी विलास, रस विलास या फिर विष्णु विलास। तो आपके देव की रचना कौन सी है? रस सॉरी विष्णु विलास, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 84 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कवियों में से ओरछा नरेश के दरबारी कवि मंत्र गुरु और मंत्री कौन थे? मंत्र गुरु और मंत्री कौन थे साथियों? ओरछा नरेश के दरबारी, ठीक है। तो आपके देव थे चिंतामणि या फिर केशवदास या फिर भूषण। तो 84 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे आपके केशव थे, कौन थे? केशव दास, ठीक है। 85 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से रचनाकार और रचना की दृष्टि से कौन सा विकल्प आपके गलत है? ठीक है, तो आपके रचनाकार और रचना की दृष्टि से, तो आपके एक तरफ आपको रचनाकार का नाम दिया हुआ, एक तरफ आपको रचनाएं उनकी दी हुई है। सुरेंद्र वर्मा, सुरेंद्र वर्मा जो है आपके आठवां सर्ग बिल्कुल आपका इनके जो सही है रचना। भीष्म साहनी की हनुस रचना बिल्कुल सही है। शंकर शेष की एक और द्रोणाचार्य बिल्कुल सही है, आपके नेट ugc net में भी आपके लगी हुई है, ठीक है। धर्मवीर भारती का अंधा कुआं, तो आपका जो है साथियों यहाँ पे 85 नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ तो आपके अंधा कुआं धर्मवीर भारती आरपीएससी ने यही माना है, इसका चौथा नंबर का आंसर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकारों के साथ सम्मिलित कीजिए। साथियों आप इस प्रश्न को सम्मिलित करो, तब तक मैं जो है फटाफट से पानी पी लेती हूँ। आपको दो मिनट का वेट करना पड़ेगा, पानी पी लेती हूँ मैं, आप जब तक इस प्रश्न को मुझे आंसर दें।
फटाफट से मुझे कमेंट करिए कि आपने इस प्रश्न का जो है आंसर क्या लगाया था। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकारों के साथ सम्मिलित कीजिए, ठीक है। एक तरफ आपको कहानी के नाम दिए गए हैं, एक तरफ आपको उनके कहानीकारों के नाम दिए गए हैं, ठीक है। हम इस प्रश्न की बात करते हैं। चतुरी चमार जो है साथियों आपके ये, ये किसकी कहानी है? चतुरी चमार। 86 नंबर के प्रश्न की ओर हम बात कर रहे हैं तो चतुरी चमार किसकी कहानी है साथियों? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, ठीक है। तो पहले में आपका तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पहले में जो है 86 नंबर के, ठीक है। तो पहले में तीसरा, तो आपके पहले में दूसरा ये गलत हो गया, पहले में पहला, पहले में चौथा, पहले में तीसरा, यहाँ आपके जो है दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चतुरी चमार किसकी है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कहानी है। नीलम देश की राजकन्या, नीलम देश की राजकन्या किसकी है साथियों? आपके दूसरे में पहला तो आपके जैनेन्द्र की हो गई, ठीक है। डाची किसकी है? डाची किसकी है साथियों? आपके उपेंद्र नाथ अश्क की कहानी है, ठीक है। परिंदे किसकी है? निर्मल वर्मा की। तो आपका यहाँ पे कौन सा दूसरा नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 87 प्रश्न की अगर हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना भारतेंदु हरिश्चंद्र की नहीं है? कौन सी रचना जो है आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र की नहीं है? श्री चंद्रावली, भारत दुर्दशा, वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, ये उनका नाटक है, रणधीर प्रेम मोहिनी, ठीक है। तो आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना कौन सी नहीं है साथियों? 87 नंबर का प्रश्न है, रणधीर प्रेम मोहिनी जो है आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना नहीं है, ठीक है। कौन सा है? पहले आपके चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। पत्रिका और उन, उसके प्रकाशन वर्ष आरंभ की दृष्टि में से इनमें से कौन सा विकल्प गलत है, ठीक है। उदंत मार्तंड आपके 1838 ईस्वी है ना, उदंत मार्तंड आपके 1838 ईस्वी, कवि वचन सुधा 1868 ईस्वी, ये तो बिल्कुल आपके सही है, ठीक है। हरिश्चंद्र मैगजीन आपके जो है हरिश्चंद्र मैगजीन अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी, तो आपका ये भी बिल्कुल सही है। सरस्वती आपके 1900 ईस्वी बिल्कुल सही है। आपके अठारह सौ उदंत मार्तंड जो आपका है अठारह सौ अड़तीस जो कि आपका गलत है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे पहला नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
89 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस निबंधकार ने शिव शंभू का चिट्ठा नाम से निबंध लिखा था? तो साथियों शिव शंभू के चिट्ठे ये किसका निबंध है साथियों? आपके बाल मुकुंद गुप्त का है। किसका? बाल मुकुंद गुप्त का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की रचना नहीं है? पथ के साथी, स्मारिका, वे दिन वे लोग, अतीत के चलचित्र। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं आपके वे दिन वे लोग जो है आपके महादेवी वर्मा की जो है रचना नहीं है, ठीक है। तीसरा नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है नाइन्टी वन नंबर का, निम्नलिखित में से रचनाकार और रचना की दृष्टि से कौन सा विकल्प विकल्प जो है आपके गलत है, ठीक है। बंगाल का अकाल, बंगाल का अकाल रचना किसके साथ है? प्रकाश चंद्र गुप्त की, बिल्कुल सही है। चेतना चेतना के बिंब आपके नगेंद्र की बिल्कुल सही है। दस द्वार के सोपान तक हरिवंश राय बच्चन बिल्कुल आपके ये सही है। यौवन के द्वार पार रामदरस मिश्र की है, बिल्कुल आपका गलत है साथियों। तो आपका यहाँ पे जो है चौथे नंबर का आंसर ही बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित रचनाओं और रचनाकारों को सम्मिलित कीजिए, ठीक है। ठेठ हिंदी का ठाट रचना आपकी किसकी है साथियों? आपके ठेठ हिंदी का ठाट 92 नंबर के प्रश्न की अगर मैं बात करती हूँ तो आपके ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का, ठीक है। पहले में आपके चौथा, तो पहले में पहला ये कट गया, पहले में दूसरा कट गया, पहले में तीसरा कट गया, पहले में चौथा आपके जो है तीसरे नंबर का ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठेठ हिंदी का ठाट आपके अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की है। घुमक्कड़ शास्त्र किसके हैं साथियों? महापंडित राहुल सांकृत्यायन की है। खे, खेला पलमपुर किसकी है साथियों? तो ये आपके मणि मधुकर की है। और कलम का मजदूर प्रेमचंद की किसकी है? मदन गोपाल की है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 93 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं और रचनाकार को सम्मिलित कीजिए, ठीक है। एक तरफ आपको रचना दी गई है, दूसरी तरफ उनके रचनाकारों के नाम दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास, ये किसकी रचना है साथियों? तो ये आपकी किसकी है? बालकृष्ण भट्ट की है, ठीक है। पहले में दूसरा, तो आपके पहले में पहला, पहले में तीसरा ये कट गया, पहले में चौथा ये भी कट गया, पहले में दूसरा आपका जो है आपके इसी में है, तो आपका ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको एक प्रश्न से, सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन से आपको जो है पूरा प्रश्न आपका सही जा रहा है, ठीक है, एक ऑप्शन से। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है किसके? बालकृष्ण भट्ट की है। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ठीक है, ये किसकी है साथियों? मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, तो आपका ये विद्या निवास श्री विद्या निवास मिश्र की है, ठीक है। प्रिया नीलकंठी ये किसकी है साथियों? प्रिया नीलकंठी की अगर हम बात करते हैं तो आपके ये कुबेरनाथ राय की रचना है। नाखून क्यों बढ़ते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, बिल्कुल मोस्ट है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 94 नंबर का प्रश्न है, इनमें से कौन सा रचना गद्यकार भारतेंदु युग का नहीं है? भारतेंदु युग के कौन से नहीं है? तो आपके यहाँ पे सीधा सीधा दिख रहा साथियों जगदीश चंद्र माथुर जो है आपके भारतेंदु युग के नहीं है। 94 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो जगदीश चंद्र माथुर आपके भारतेंदु युग के नहीं, बाकी लाला श्रीनिवास दास हैं और आपके श्रीनिवास दास हैं, प्रताप नारायण मिश्र हो गए, बालकृष्ण भट्ट हो गए, भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गए, आपके प्रताप नारायण मिश्र, ये सब जो है आपके किसके भारतेंदु युग के हैं। तो आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है 95 नंबर का।
नागरिक प्रचारणी सभा काशी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, इसकी स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी, बिल्कुल ये तो सही है। आचार्य रामचंद्र इसके संस्थापक थे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसके संस्थापक थे, बिल्कुल साथ ये गलत है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है आपके नागरिक प्रचारणी सभा काशी के संस्थापक नहीं थे, ठीक है, तो आपका यही ऑप्शन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। हस्तलिखित ग्रंथों की खोज करना भी इनका, इसका एक उद्देश्य है। हिंदी शब्द सागर, हिंदी साहित्य का वृत्त इतिहास और हिंदी विश्वकोश इसके प्रमुख प्रकाशन है, बिल्कुल आपका ये भी सही उत्तर है, ठीक है। इसके संस्थापक कौन नहीं है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सॉरी दूसरे नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आगे मैं बात करता हूँ 96 नंबर का प्रश्न आपके सामने, द्विवेदी युगीन कविता के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? द्विवेदी युगीन कविता में राष्ट्रीयता का अभाव है, द्विवेदी युगीन काव्य में वर्ण विषयों का विस्तार हुआ है, काव्य में नीति और आदर्श की प्रधानता है, द्विवेदी युगीन काव्य में सभी काव्य रूपों का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं 96 नंबर के प्रश्न के बारे में, तो साथियों यहाँ आपके जो है द्विवेदी युगीन कविता में राष्ट्रीयता का अभाव, साथियों आपके राष्ट्रीयता का अभाव सिर्फ और सिर्फ किसमें मिलता है? आपके भारतेंदु युग में मिलता है, ठीक है। अगर आपको ये अच्छे से अगर आपको ना नेट क्वाली सॉरी आपको नेट का एग्जाम या फिर आपको आरपीएससी ग्रेड और फर्स्ट आपको क्वालिफाई करना है तो आप मेरे नोट्स जरूर पढ़िए, मैंने आपको यूट्यूब पे फ्री पढ़ा रखा है, ठीक है। आप आराम से पहले कंटेंट पढ़िए, उसके बाद आप क्वेश्चन भी देख सकते हो। मैंने लगभग दस हज़ार प्रश्नों की जो है श्रृंखला चला रखी है यूट्यूब पर फ्री, तो आप कंटेंट पढ़ने के बाद आराम से आप वहाँ पर क्वेश्चन सोल्यूशन कर सकते हो, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है पहला नंबर का ऑप्शन ही गलत उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो द्विवेदी युगीन कविता में राष्ट्रीयता का अभाव नहीं है, इसमें क्या है, ये भारतेंदु युग में है, ठीक है। नाइन्टी सेवन नंबर का प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित ये जो प्रश्न था साथ ही आपके 96 नंबर का प्रश्न है यहाँ पे, ठीक हो गया। 97 नंबर का प्रश्न है, किस रचना विकल्प रचना और उसका प्रकाशन वर्ष सही नहीं है, ठीक है। जूही की कली सूर्यकांत त्रिपाठी निराला 1916 ईस्वी बिल्कुल सही है, ठीक है। युगांत जो आपके हैं किसकी, पंत की, ठीक है। तो आपके ये हो गई 1936 ईस्वी, बिल्कुल सही है ये भी। कामायनी जयशंकर प्रसाद की 1938 ईस्वी बिल्कुल ये भी सही है आपके। यामा महादेवी 1940 ईस्वी, ये भी बिल्कुल सही है। चारों ऑप्शन सही है साथियों। तो इसमें जो है आपके आरपीएससी ने जो है इसमें आपके आ, क्या माना है, बोनस या डिलीट प्रश्न माना है, ठीक है। आपके इसमें बोनस प्रश्न माना है क्योंकि इसमें चारों ऑप्शन जो है आपके बिल्कुल सही है, ठीक है। युगांत आपके सुमित्रानंदन पंत की हो गई, सही है बिल्कुल। यामा महादेव वर्मा 1940 सही है। कामायनी जयशंकर प्रसाद सही है साथियों। जूही की कली निराला 1916 बिल्कुल चारों ऑप्शन इसमें सही दिए हुए हैं, ठीक है। 98 नंबर का प्रश्न है।
छायावाद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? छायावाद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो आपके असत्य है? छायावादी कवियों ने प्रधान रूप से प्रणय की अनुभूतियों को व्यक्त किया है। छायावादी कवियों ने प्रधान रूप से प्रणय की अनुभूतियों को व्यक्त किया है। दूसरा ऑप्शन है छायावादी भावबोध स्वानुभूति और सौंदर्य प्रधान कल्पना द्वारा निर्मित हुआ है। 98 नंबर का प्रश्न है आपके यहाँ पे, तो पहला ऑप्शन आपका सही है, दूसरा बिल्कुल सही है। तीसरे ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं, छायावादी कवि निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की अनुभूति शैव दर्शन में परिणत होती चली जाती है। बिल्कुल आपका ये साथी जो है गलत ऑप्शन है, ठीक है। छायावादी कविता द्विवेदी युगीन नीरस, उपदेशात्मक और स्थूल आदर्श आदर्शवादी काव्यधारा के विद्रोह के रूप में प्रभावित हुई है, ठीक है। तो आपका ये भी बिल्कुल सही आंसर है। तो आपका यहाँ पे जो है तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल गलत उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसमें स्थूल के प्रति सूक्ष्म का भाव है, ठीक है। किसने कहा था? नगेंद्र ने कहा था छायावाद के अंदर। 99 नंबर का प्रश्न, छायावाद के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? छायावाद को अपना समर्थ आलोचक नंद दुलारे वाजपेयी के रूप में मिला है। छायावाद को अपना समर्थ आलोचक नंद दुलारे वाजपेयी को मिला है। 99 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करें तो बिल्कुल ही सही है आपका। छायावाद के समानांतर चलने वाली प्रेम और मस्ती की काव्यधारा के एक प्रमुख कवि हरिवंश राय बच्चन है। बिल्कुल साथ ही आपके जो है प्रेम और मस्ती की काव्यधारा के एक प्रमुख कवि आपके हरिवंश राय बच्चन को माना जाता है, तो आपका ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। छायावाद के राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के एक प्रमुख कवि राधा कृष्ण दास है, नहीं साथ ये गलत है, ठीक है। आपका तीसरा नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। सांस्कृतिक काव्यधारा के एक प्रमुख कवि राधा कृष्ण दास नहीं है। महादेवी वर्मा ने अज्ञात प्रियतम के प्रति प्रणय निवेदन किया है, ठीक है। तो आपका ये भी बिल्कुल ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो आपका यहाँ पे तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल गलत उत्तर हो जाएगा। हंड्रेड नंबर का प्रश्न है साथ ही सिर्फ और सिर्फ आपके सामने पचास प्रश्न और बाकी हमने सौ प्रश्न कंप्लीट कर लिए हैं। पचास प्रश्न हम जो है फटाफट से देख लेते हैं। सबसे पहले आपके सामने जो है ए दे रखा है, आपके सामने दो तर्क दे रखे हैं, जिसमें आपके ए वाला है प्रगतिवाद की मूल स्थापना सैद्धांतिक रूप से प्रगतिशील थी। तो आर दे रखा है क्योंकि उसका लक्ष्य भौतिक यथार्थवाद के आधार पर निर्मित मूल्यों को प्रतिष्ठित करना था, ठीक है। तो पहला ऑप्शन ए और आर दोनों सही है, दूसरा ऑप्शन है ए और आर दोनों गलत है, ए सही और आर गलत है, या फिर ए गलत और आर सही है। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं साथियों तो प्रगतिवाद की मूल स्थापना सैद्धांतिक रूप से प्रगतिशील थी, बिल्कुल सही है ये तो, क्योंकि उसका लक्ष्य भौतिक यथार्थवाद के आधार पर निर्मित मूल्यों को प्रतिष्ठित करना था, तो ये भी आपका सही है। तो यानी आपका पहला और दूसरा ए और आर दोनों सही है, तो आपका यहाँ पे पहला नंबर का ऑप्शन जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 101 नंबर का प्रश्न है, इनमें से किस कवि का संबंध तीसरा सप्तक से है? तीसरा सप्तक से जो है किस कवि का संबंध है साथियों? शमशेर बहादुर सिंह, केदारनाथ सिंह, रघुवीर सहाय और आपके राजेंद्र किशोर। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं तो आपके जो है केदारनाथ सिंह का जो है तीसरा सप्तक से संबंध है, ठीक है। प्रयोगवादी काव्य के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन असत्य है?
प्रयोगवाद ने बड़ी बड़ी घटनाओं बड़े बड़े व्यक्तियों और बड़े बड़े जीवन प्रसंगों के एक विशाल फलक पर इतिवृत्तात्मक काव्य का निर्माण किया है। 102 नंबर प्रश्न की अगर हम बात करते हैं साथियों तो इतिवृत्तात्मकता तो आपके जो है सिर्फ़ सिर्फ़ और किसमें आती है? द्विवेदी युग में आती है। तो आपका यहाँ पे जो है पहले नंबर का ऑप्शन ही आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है? यह असत्य कथन था। प्रयोगवादी कवि भावुकता के स्थान पर ठोस बौद्धिकता को स्वीकार करते हैं। प्रयोगवादी कविता में मध्यम वर्गीय व्यक्ति जीवन के समस्त जड़ता, कुंठा, अनास्था, पराजय और मानसिक संघर्ष के सत्य की अभिव्यक्ति है, ठीक है। प्रयोजन प्रयोगवाद उन नाम, उन कविताओं के लिए रूढ़ हो गया जो तार सप्तक के माध्यम से सन उन्नीस में प्रकाशन जगत में आई है, ठीक है। तो आपके ये तीनों कथन सही है, आपके इतिवृत्तात्मक आपके द्विवेदी युग में है, तो आप यहीं से प्रश्न को पकड़ सकते हो, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है पहले नंबर का ऑप्शन बिल्कुल गलत उत्तर हो जाएगा। उत्तर तो सही है लेकिन उसकी जो विशेषता है वो गलत है, ठीक है। 103 नंबर के प्रश्न की ओर अगर हम बात करते हैं, शब्द शक्ति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। अब साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो आपके जो आधुनिक काल के हैं कितने प्रश्न आए हैं, ठीक है, एक दो, ठीक है। इसके बाद आपके तीन चार पाँच और छह, ठीक है, छह। इसके बाद मैं बात करती हूँ सात आठ नौ, ठीक है, नौ प्रश्न हो गए आधुनिक काल के। दस ग्यारह, ठीक है। इसके बाद आपके ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, चौदह प्रश्न हो गए। एट्टी एट पंद्रह सोलह सत्रह, ठीक है, अठारह, अठारह प्रश्न हो गए। अठारह प्रश्न जो है आपके आधुनिक काल से आए हैं और आपके जो है दस ग्यारह प्रश्न जो है, दस प्रश्न आपके रीति काल से, दस आपके भक्ति काल से, दस आपके जो है आधुनिक काल से, सॉरी आदि काल से आए हैं, ठीक है। आदिकाल के दस प्रश्न, भक्ति काल के दस और रीति काल के दस, अठारह से बीस प्रश्न, बीस प्रश्न आपके जो है किसके आते हैं, केवल आधुनिक काल के आते हैं। तो देख सकते हो आप आपके लिए आधुनिक काल कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आ गए आपके यहाँ से शब्द शक्ति यानी आपके काव्य शास्त्र के प्रश्न। शब्द शक्ति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? शब्द शक्ति उसके अंतर्निहित अर्थ को व्यक्त करने का व्यापार है। या फिर अगर हम आगे बात करते हैं दूसरा ऑप्शन बिल्कुल तो आपका सही है। अभिधा शब्द शक्ति के द्वारा तीन प्रकार के योग शब्दों रूढ़ यौगिक और योग रूढ़ का अर्थबोध होता है, बिल्कुल आपका सही है, तीन प्रकार की होती है। मम्मट ने शब्द शक्ति के लिए शक्ति तथा विश्वनाथ ने व्यापार शब्द का प्रयोग किया है, नहीं साथ ही आपका ये गलत है, ठीक है। तो आपका तीसरा नंबर का ऑप्शन यहाँ पे यहाँ पे गलत हो जाएगा। व्यंजना शब्द शक्ति से प्राप्त अर्थ को प्रतिमानार्थ भी कहते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ पे चौथा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। तो आपका यहाँ पे कौन सा कथन सही नहीं है, तीसरे नंबर का जो कथन आपका बिल्कुल सही नहीं है।
चिकरही दिग्गज डोल मही गिरी लोल सागर खर, खरबरे, मन हरस सब गंधर्व सुर मुनि नाग किन्नर दुख टरे, कटक टही मरकट विकट बट बहु कोटि कोटिन नह दावही, जय राम प्रबल प्रताप कौशलनाथ गुण गुणगन गावही। उपयुक्त पंक्तियों में इनमें से कौन सा काव्य गुण है? तो कौन सा काव्य गुण साथियों बोलने में आपको पता है कि आपको इसमें जो है बोलने में आपको जैसे वो आता है एक आपके सामने एक जो है पंक्ति और है इसकी, इसमें आपको कौन सा आपको जो मतलब ऐसे भाव ऐसे बार बार क्या मरकट विकट बट ऐसे बार बार ये वाली जो है आपको गुण निकलते हैं, तो इसमें आपके कौन सा हो जाएगा? ओज गुण हो जाएगा। कौन सा? कौन ओज गुण, ठीक है। सुबरन को ढूंढत फिरे कवि आमी कवि कामी अरु चोर। उपयुक्त पंक्तियों में से इसमें से कौन सा अलंकार है? साथ ही ये प्रश्न तो काफी बार पूछा गया है, एग्जाम की दृष्टि से फिर से महत्वपूर्ण है, काफी बार रिपीट हो चुका है ये प्रश्न तो, ठीक है। तो 105 में अगर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर में, तो आपके इसमें कौन सा अलंकार है? श्लेष अलंकार है, ठीक है। द्रग ऊर्जत टूटत कुटुंब जुरत चतुर चित प्रति प्रति गांठ दुर्जन हिये दई नहीं है रीति। उपयुक्त पंक्तियों में इनमें से कौन सा अलंकार है? तो कौन सा अलंकार है साथियों यहाँ आपके इसमें असंगति अलंकार है। 107 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कुंडलिया छंद सोरठा और रोला के मेल से बनता है। कुंडलिया छंद सोरठा और मेला के, रोला के मेल से बनता आपका यही जो है आपके गलत कथन है, ठीक है, पहला ही। दूसरा आपके दोहा छंद में विषम चरण में तेरह और सम चरण में ग्यारह मात्राएं होती, बिल्कुल सही है दोहा में। द्रुत विलंबित छंद में प्रत्येक चरण में बारह वर्ण तथा न ब ब र का क्रम होता है, बिल्कुल सही है। गीतिका छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती है, बिल्कुल आपका ये भी सही है, ठीक है। आपका पहला नंबर का ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि ये कथन गलत है। 108 नंबर का प्रश्न है, रस के स्वरूप के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, रस वेद्यांतर स्पर्श शून्य है, रस लौकिक आनंद प्रदान करता है, रस ब्रह्मा स्वाद सोदर है, रस स्वप्रकाशानंद है, ठीक है। तो आपके 108 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो रस लौकिक आनंद प्रदान करता है, ये आपका बिल्कुल असत्य कथन है। निम्नलिखित में से सात्विक अनुभाव नहीं है। सात्विक अनुभाव कौन सा नहीं है साथियों? अगर यहाँ हम बात करते हैं 109 नंबर के प्रश्न में वैवर्ण्य, प्रलय, अपस्मार और अश्रु, तो आपका जो है सात्विक अनुभाव कौन सा नहीं है? अपस्मार जो है आपका सात्विक अनुभाव नहीं है। अखिल भुवन चर अचर सब हरिमुख में लखी मात, चकित भई गदगद वचन विकसित द्रग पुलकात। निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा रस है? तो कौन सा रस है साथियों इनमें? अद्भुत रस, वीर रस, करुण रस और श्रृंगार रस।
तो आपके इसमें कौन सा रस है? अद्भुत रस है। काव्य लक्षण एवं लक्षणकार की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सम्मिलित नहीं है? शब्दार्थ सहित तो काव्य भामह की है, वाक्य रसात्मक काव्य विश्वनाथ की, तद्दोषो शब्दार्थ सगुणा वन अलंकृति पुनः वाक्यापि मम्मट का है और आपके रमणीयार्थ प्रतिपादक काव्यम दंडी की है। ठीक है साथियों, तो अगर यहाँ हम 111 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं, आपके रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम ये किसका है साथियों आपके? तो ये दंडी की नहीं है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे चौथे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल गलत उत्तर हो जाएगा, गलत कथन है आपका, बाकी आंसर तो सही कौन सा है? चौथा ही हो जाएगा। शक्ति निपुणता लोकशास्त्र काव्या द्वेषणात् काव्य विशेष अभ्यास इति हेतु हेतुस्त हेतुस्तु भवे। ठीक है, काव्य हेतु विषय विषय को उपयुक्त मत इनमें से किस आचार्य का है? तो किस आचार्य का साथियों ये अगर यहाँ हम बात करते हैं आपके 112 नंबर के प्रश्न में, तो आपके ये मम्मट का है। किसका? मम्मट का है। काव्य यशस्य अर्थ करते व्यवहार विदे शिवे शिवेतर शते सद्य पर्वणिवर्ते का, कांता समी समित यो पदेश युजे। काव्य प्रयोजन विषय विषय उपयुक्त मत इनमें से किस आचार्य का है? तो ये किसका ऐसा है? तो काव्य प्रयोजन के संबंध में ये मतलब ये जो है कथन ये किसका है? तो अगर यहाँ हम बात करते हैं तो आपका ये किसका है? ये आपके मम्मट का है। किसका? मम्मट का। ये आपके तीनों प्रश्न जो है बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपके एक मिनट में यहाँ पे जो है इन सबके जो है स्क्रीनशॉट लेके आपको रख लेते हो ताकि आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगी। आप इन प्रश्नों का अच्छे से देख लो, क्योंकि बार बार ये प्रश्न जो है कम से कम ये प्रश्न आपको चार से पांच बार रिपीट मिल गए पुराने एग्जाम में। ठीक है, यहाँ आपका इसमें स्क्रीनशॉट लेके मैंने रख लिया है। अगला प्रश्न आपका एक सौ तेरह नंबर का, ठीक है, हो गया एक सौ चौदह नंबर का प्रश्न है। यहाँ हम बात करते हैं एक सौ चौदह नंबर का प्रश्न आपके सामने। रस निष्पत्ति के व्याख्याकारों में से भट्ट नायक के सिद्धांत को इनमें से क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है साथियों? भट्ट नायक के सिद्धांत को इनमें से क्या कहा जाता है? आपके भुक्तिवाद कहा जाता है। साधारणीकरण के संदर्भ में कहा गया यह वाक्य भावा भावकत्वम साधारणीकरणम लिखित में से किस आचार्य का है? तो किस आचार्य का साथियों भावकत्वम साधारणीकरणम ये किस आचार्य का है? तो ये अगर हम यहाँ बात करते हैं तो आपके भट्ट नायक का है। ठीक है, काव्य श्यात्मा ध्वनि रीति बुद्धे बुद्धेरिय समान समामनाथ पूर्व स्तत्याभावम जगदुपुरे भक्त महास्तमन्य। ठीक है, यह कथन इनमें से किस आचार्य का है? तो किस आचार्य का साथियों एक सौ सोलह नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो आनंद वर्धन का है। ठीक है, एक सौ सत्रह नंबर का प्रश्न है, आचार्य कुंतक ने निम्नलिखित में से किसे वक्रोक्ति का एक भेद नहीं माना है? तो वक्रोक्ति का एक भेद किसे नहीं माना है साथियों? कल्पना वक्रता को नहीं माना, बाकी प्रबंध वक्रता है आपके वर्ण विन्यास वक्रता और पद पूर्वाद पूर्वाद वक्रता है। ठीक है, तो आपके यहाँ पे कल्पना वक्रता नहीं है।
118 नंबर का प्रश्न है, इनमें अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत से संबंधित कौन सा कथन नहीं है? ठीक है, अनुकरण का अभिप्राय भावपरक अनुकरण से है, न कि यथार्थ वस्तुपरक प्रत्यंकन से। 118 नंबर का प्रश्न है, तो आपका बिल्कुल ये जो है कथन सही है। अनुकरण के संबंध में प्लेटो और अरस्तु के मत में कोई अंतर नहीं है, बिल्कुल मत तो है, अंतर तो है साथ ही, तो आपका ये जो है ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अनुकरण में आदर्श तत्व का समावेश भी होगा और वह सुंदर एवं आनंद दायी होगा। ठीक है, तो आपका तीसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही है। व्यष्टि से संबंध होते हुए भी वह समष्टिगत सत्य का प्रतिपादन करेगा, आपका ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, उन्नीसवें नंबर का प्रश्न है, औदात्य सिद्धांत के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? लोंजाइनस के प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम पेरी पेरीइप्सुस है, बिल्कुल आपका जो है 119 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं बिल्कुल ये सही है, उनकी बुक जो है सबसे प्रसिद्ध बुक यही है। ठीक है, पेरीइप्सुस। बालेयता औदात्य का आवश्यक तत्व है, ये आपका गलत है साथियों, ये आपका जो ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, भावावेश की तीव्रता औदात्य का आवश्यक तत्व एवं अतरंग पक्ष है, बिल्कुल सही है। गरिमा गरिमामय रचना विधान औदात्य का महत्वपूर्ण तत्व है। ठीक है, आपका ये भी बिल्कुल सही है। 120 नंबर का प्रश्न है, कार्ल मार्क्स और उनके विचारों के बारे में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? मार्क्स के अनुसार श्रम और वर्ग संघर्ष काव्य की मूल प्रेरणाएं हैं। ठीक है, 120 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात कर रहे हैं तो बिल्कुल आपका ये सही है कि मार्क्स के अनुसार श्रम और वर्ग श्रम और वर्ग संघर्ष काव्य की मूल प्रेरणाएं हैं। मार्क्स ने सर्जन की प्रक्रिया में सौंदर्य की भावना को कुछ भी महत्व नहीं दिया, ये बिल्कुल आपका जो है असत्य कथन है, इनमें जो है महत्व दिया गया था, तो आपका यही ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मार्क्स दुनिया के सब मनुष्यों में दो वर्ग मानते हैं, शोषक वर्ग और शोषित वर्ग। ठीक है, ये भी बिल्कुल आपका सही है। मार्क्स काव्य का उद्देश्य क्रांति को प्रोत्साहित करना मानते हैं। ठीक है, आपका जो चौथे नंबर का ऑप्शन है ये भी बिल्कुल सही उत्तर है। इसके बाद आपके जो है साथियों आपके यहाँ से जो है साइको के प्रश्न आ चुके हैं और साइको आपको पता है कि इस बार आपके साइको को जो है 2025 में या होने वाले पेपर में आपको पता है कि साइको के जो है आपको पूरी फर्स्ट पेपर के अंदर जो है शिफ्ट कर दिया गया है साइको को, है ना। तो आपकी बार आपके 150 प्रश्न आपके किसके आने वाले हैं, हिंदी साहित्य के आने वाले हैं। ठीक है, हिंदी के आने वाले हैं, उसमें आपको साइको को हटा दिया है। 121 नंबर का प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु की व्याख्या के लिए उपयुक्त पद है। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु की व्याख्या के लिए उपयुक्त पद कौन सा है साथियों? तो मुझे साइको इतनी नहीं आती है, मैं हिंदी में अच्छी हूँ। ठीक है, मुझे हिंदी में कुछ भी पूछ सकते हैं लेकिन मुझे साइको बहुत कम आती है। ठीक है, इसीलिए मुझे साइको के प्रश्न जो मैं डायरेक्ट आपको टिक करवा रही हूँ। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु की व्याख्या के लिए उपयुक्त पद कौन सा है? तो आपके यहाँ पे कौन सा है साथियों, विकासशीलता। ठीक है, एक छात्र हिंदी कविता की आलोचनात्मक व्याख्या प्रस्तुत कर देता है, उसका यह अधिगम व्यवहार किस अनुक्षेत्र में रखा जा सकता है? तो किस प्रकार के जो है अनुक्षेत्र में रखा जा सकता है? संज्ञानात्मक अनुक्षेत्र या फिर संज्ञानात्मक एवं भावात्मक अनुक्षेत्र, भावात्मक अनुक्षेत्र या फिर आपके भावात्मक एवं मनोगतिक अनुक्षेत्र। तो अगर यहाँ हम बात करते हैं तो आपके यह संज्ञानात्मक अनुक्षेत्र में रखा जा सकता है।
123 नंबर का प्रश्न है, अधिगम के विभिन्न सिद्धांत व्याख्या करते हैं। अधिगम के विभिन्न जो सिद्धांत वो क्या व्याख्या करते हैं? तो 123 नंबर के प्रश्न की अगर यहाँ हम बात करते हैं तो अधिगम के उत्पन्न एवं व्यक्त होने की प्रक्रिया का, ठीक है, ये आपका बिल्कुल सही उत्तर है। यहाँ पे पहला ऑप्शन सही था। ठोस वस्तुओं पर आधारित मानसिक संक्रिया के परिणाम स्वरूप समस्या समाधान पियाजे के संज्ञानात्मक विकास कौन सी अवस्था को प्रदर्शित करता है? तो कौन सी अवस्था को प्रदर्शित करता है आपके यहाँ अगर हम बात करते हैं तो आपके मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को प्रदर्शित करता है। 125 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूप रूपरेखा 2005 के मार्गदर्शक सिद्धांतों का हिस्सा नहीं है? बिल्कुल आपके जो है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा, इसमें से आपको हर बार एक प्रश्न जरूर देखने को मिलता है, ठीक है, तो आपको ये अच्छे से पढ़ना है। तो यहाँ अगर हम बात करते हैं तो आपका यहाँ पे स्कूली शिक्षा में नव उदारवाद की अवधारणा को विकसित करना, ठीक है, ये इसका हिस्सा नहीं है। बाकी कौन कौन से हैं? ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना, पढ़ाई रटन तक प्रणाली से मुक्त हो यह सुनिश्चित करना, परीक्षा को अपेक्षाकृत अधिक लचीला बनाना और कक्षा की गतिविधियों को गतिविधियों से जोड़ना। 126 नंबर का प्रश्न है, समानता, गुणवत्ता व परिमाण को भारतीय शिक्षा का दुर्ग्राह्य दुर्ग्राह्य त्रिकोण किसने कहा था? तो किसने कहा था साथियों आपके यहाँ पे श्री जेपी नायक ने। सीखने के लिए सीखना सीखना जो सीखा है उसे छोड़ने की ओर दोबारा सीखने की तत्परता, नई परिस्थितियों के प्रति लचीले व रचनात्मक तरीके से प्रतिक्रिया व्यक्त करने की महत्वपूर्ण प्रक्रिया पर जोर डालने की आवश्यकता है। यह महत्वपूर्ण उद्देश्य था। किसका था साथियों यह महत्वपूर्ण उद्देश्य है? तो आपके यह राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 का था। आपके यहाँ पे देख लो, दो दो प्रश्न जो है आपके राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा से आया है। 128 नंबर का प्रश्न आपके सामने, एक तरफ आपको अधिगम के जो है नाम दिए रखे, एक तरफ आपको धारणा प्रतिपादक जो है उसके समर्थकों के नाम दिए हुए हैं, ठीक है। तो अब सबसे पहले अगर हम यहाँ बात करते हैं 128 नंबर के प्रश्न में, तो आपका जो है यहाँ पे उद्दीपक अनुक्रिया संबंधों की संरचना किसने दी थी साथियों? तो आपके थॉर्नडाइक ने दी थी। तो पहले में आपका जो कौन सा है तीसरा, तो पहले में तीसरा इसमें भी है आपके, पहले में तीसरा इसमें भी है, पहले में चौथा ये तो आपका कट गया और आपका ये वाला ऑप्शन भी जो है कट गया, ठीक है। एक सौ नंबर के प्रश्न की अगर हम बात कर रहे हैं, संकेत अधिगम, संकेत अधिगम जो है साथियों आपके टोलमैन का है, किसका? टोलमैन का। तो दूसरे में चौथा, दूसरे में चौथा आपका ये वाला ऑप्शन कट गया, तो दूसरे में चौथा आपका ये सही है, तो आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आपके क्षेत्र सिद्धांत, क्षेत्र सिद्धांत किसका है साथियों? आपके कुर्ट कुर्ट लेविन का है और आपके अंतर्दृष्टि अधिगम किसका है? कोहलर का है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो है दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ उनतीस नंबर का प्रश्न है, संज्ञान का अर्थ है, तो संज्ञान का अर्थ क्या है साथियों? कर्म यानी कार्य व भाषा के माध्यम से स्वयं और दुनिया को समझना क्या है आपके संज्ञान है, ठीक है। पहले नंबर का ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
130 नंबर का प्रश्न है, अस्मिता के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण समय है। अस्मिता के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण समय क्या है साथियों? 130 नंबर का प्रश्न अगर यहाँ हम बात करते हैं तो आपके इसमें किशोरावस्था है। क्या? किशोरावस्था सही माना गया है, ठीक है। 131 नंबर का प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा अशाब्दिक संप्रेषण का उदाहरण नहीं है? ठीक है, तो इसमें आपको आरपीएससी ने बोनस माना है तो आपको आंसर देख के अच्छे से अगर आपको कहीं लगे तो मुझे भी कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व कौन सा नहीं है? तो आपके संदर्भ जो है आपके संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है, बाकी संदेश, संप्रेषक और गंतव्य, ठीक है, ये तीनों आपके जो है इसके तत्व हैं। 133 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक संप्रेषण का प्रकार नहीं है। कौन सा जो है आपके संप्रेषण का प्रकार नहीं है साथियों? तो आपका यहाँ पे जो है वैद्य संप्रेषण, संप्रेषण जो है आपका संप्रेषण का प्रकार नहीं है, ठीक है। दूसरे नंबर का ऑप्शन आपके यहाँ पे जो है 133 में जो है आपके दूसरे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 134 नंबर का प्रश्न है, ज्ञान तभी उपयोगी है जब वह स्वयं के निरीक्षण के द्वारा प्राप्त किया गया हो, सिद्धांत है। किसका है साथियों? ये सिद्धांत किसने दिया था? ज्ञान तभी उपयोगी है जब वह स्वयं के निरीक्षण के द्वारा प्राप्त किया गया हो। तो 134 नंबर के प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो सिद्धांत किसने दिया था? तो ये आपके ह्यूरिस्टिक विधि से जो है संबंधित है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे पहले नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आभासी अनुभव किसके माध्यम से बेहतर दिया जा सकता है? कि आभासी अनुभव किसके माध्यम से बेहतर दिया जा सकता है? तो आपके यहाँ पे कंप्यूटर संगणक के द्वारा जो है सबसे बेहतर दिया जा सकता है। 136 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मुद्रित सामग्री का एक प्रकार नहीं है? मुद्रित सामग्री का एक प्रकार कौन सा नहीं है? तो आपके अनुशिक्षकी जो है आपकी मुद्रित सामग्री का प्रकार नहीं है। 137 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रभुत्ववादी अनुदेशनात्मक आव्यूह का प्रकार नहीं है? तो कौन सा नहीं है साथ ही आपकी योजना विधि जो है आपके अनुदेशनात्मक आव्यूह का प्रकार नहीं है, ठीक है। 138 नंबर का प्रश्न है, कक्षा शिक्षण के संदर्भ में अधिगम एवं अभिप्रेरणा उत्पन्न करने के लिए किस प्रकार की जानकारी अपेक्षित नहीं है? तो किस प्रकार की जानकारी अपेक्षित नहीं है आपके विद्यालय में सेवा के लिए किए स्वीकृत नियम, ठीक है, ये आपका ऑप्शन बिल्कुल सही माना जाएगा। 139 नंबर का प्रश्न आपके, किसे अहमग्रस्त छात्र की विशेषता के रूप में नहीं माना जा सकता? तो लक्ष्य की प्राप्ति हेतु छात्र अपेक्षित तल्लीनता प्रदर्शित करता है, ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा। सही मिलान वाला प्रश्न है, एक तरफ आपको संज्ञानवादी अवधारणा दी गई है, एक तरफ उसके मुख्य प्रवर्तक के नाम दिए गए हैं, ठीक है। तो आपका 140 नंबर का प्रश्न है यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले अभिग्राही अधिगम, अभिग्राही अधिगम जो है साथ ही इसके प्रवर्तक कौन है आपके? ओसबेल। कौन है? ओसबेल। तो पहले में स आपके, ठीक है, पहले में ब, पहले में द, पहले में स आपका इसमें है और पहले में द, तो आपका यही ऑप्शन जो कट गया, आपका दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अभिग्राही अधिगम किसका है? ओसबेल ने दिया है, इसके प्रवर्तक कौन है? ओसबेल, ठीक है।
इसके बाद आपके सतही एवं घन उपागम किसके हैं? फेरेंस मर्टन के। स्वनियमित किसके अधिगम, ये किसके, इसके प्रवर्तक कौन है साथियों? तो बेरी जिमरमैन है। और आपके विकासवादी सिद्धांत पर आधारित अधिगम कौन है? तो पियाजे इसके प्रवर्तक है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे दूसरा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 141 नंबर का प्रश्न है, क्षेत्र सिद्धांत के अंतर्गत संज्ञानात्मक संरचना पर्यायवाची है। क्षेत्र सिद्धांत के अंतर्गत 141 नंबर का प्रश्न है कि क्षेत्र सिद्धांत के अंतर्गत संज्ञानात्मक संरचना पर्यायवाची है किसका है? तो यहाँ अगर हम बात करते हैं तो पर्यावरण का, किसका है? पर्यावरण का, ठीक है। 142 राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा, तीसरा प्रश्न आ गया। तीन तीन प्रश्न जो आपके राष्ट्रीय पाठ्य रूपचर्या रूपरेखा 2005 से संबंधित आए हैं, ठीक है। के अनुसार स्कूलों को किस प्रकार की पाठ्यचर्या अपनानी चाहिए, किस प्रकार की पाठ्यचर्या उनको अपनानी चाहिए? तो सार्वभौमिक पाठ्यचर्या जो कि सभी विद्यार्थियों के लिए सुलभ हो, ठीक है। सीखना ज्ञान के निर्माण की एक प्रक्रिया, यह कथन किस परिप्रेक्ष्य का प्रतिनिधित्व करता है? तो यहाँ अगर हम बात करते हैं 143 नंबर के प्रश्न में तो रचनात्मक परिप्रेक्ष्य है, ठीक है। अगला प्रश्न है 144, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य नहीं है? असत्य नहीं पूछा है साथियों कि इसमें कौन सा जो है आपके असत्य नहीं है। तो आपका यहाँ पे जो दोनों सामाजिक सांस्कृतिक अनुभवों को पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया जाए, ये आपका असत्य कथन नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके 145 नंबर का, सार्थक शाब्दिक अधिगम व धारण प्रति किस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य है? किस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य है साथियों? ये उन्नत संगठन संगठक प्रतिमान का। मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज के लिए भारतीय माध्यम है, तो कौन सा है साथियों? यहाँ अगर हम बात करते हैं तो स्वयं का है, ठीक है। 147 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रणाली के पहलू का तत्व नहीं है? तो आपके अध्ययन जो है आपके प्रणाली का प्रणाली के पहलू का तत्व नहीं है। 148 निम्नलिखित में से एक प्रणाली के रूप में नहीं देखा जा सकता, तो किसे नहीं देखा जा सकता साथियों? ये आपके यहाँ बोनस प्रश्न है, कौन सा बोनस प्रश्न है, ठीक है। 149 नंबर का प्रश्न है आपके यहाँ अगर मैं बात करती हूँ, साक्षात मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा आईसीटी, आईसीटी वाला प्रश्न सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी पर लाई गई क्या है साथियों? यह एक, यह आपके क्या है, एक वन स्टॉप पोर्टल है, क्या एक वन स्टॉप पोर्टल है, ठीक है। सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी द्वारा शिक्षा एक राष्ट्रीय अभियान के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य नहीं है? कौन सा कथन असत्य नहीं है? ई वस्तु विषय वस्तु का उपादान, ये कथन जो है आपका असत्य नहीं है। साथियों यहाँ होते हैं आपके, देख लो साइको के 20 प्रश्न थे, अब तो आपके जो है इसको फर्स्ट पेपर में शिफ्ट कर दिया गया है, तो आप अंदाजा लगा सकते हो अब की बार आपके जो है यहाँ पे व्याकरण के सबसे ज्यादा मैं बात करती हूँ अगर आपके सामने यहाँ, तो आप समझ सकते हो आपके यहाँ पे आदिकाल के जो है, सबसे पहले मैं आदिकाल की बात करती हूँ, ठीक है। आदिकाल के जो है आपको यहाँ से पंद्रह प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। कितने? दस से पंद्रह मान लो आप, ठीक है, दस से पंद्रह प्रश्न आपको आदिकाल के देखने को मिलेंगे। ऐसे ही आप भक्ति काल की बात कर लो, ठीक है, भक्ति जहाँ आपके अभी दस प्रश्न आ रहे थे वहाँ आपके बाद में अगर मैं बात करूँ तो आपके दस दस से पंद्रह मान लो, या फिर आपके अगर हम फिक्स फिक्स बात करें।
ठीक है। आदिकाल के आप बारह प्रश्न मान लो, भक्ति काल के आप बारह प्रश्न मान लो, रीति काल के भी आप जो है यहाँ पे कितने, रीति काल के आप जो है यहाँ पे तेरह प्रश्न मान लो, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ आगे आपके आधुनिक काल, किसके आधुनिक काल के, जहाँ भी आपको अठारह से बीस प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। अब की बार आपके जो है एग्जाम में यहाँ पच्चीस प्रश्न आपको जो है सिर्फ और सिर्फ आधुनिक काल के देखने को मिलेंगे। कितने प्रश्न? पच्चीस प्रश्न, ठीक है। टोटल कितने हो गए यहाँ तक अगर हम बात करते हैं तो बारह, बारह और तेरह, ठीक है, तेरह और अगर हम यहाँ बात करते हैं पच्चीस, तो यहाँ आपके कितने हो गए बारह, बारह, चौबीस, तेरह, पच्चीस, आपके यहाँ पे टोटल आपके बासठ प्रश्न आपके यहाँ हो गए, ठीक है। किसके? आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक आधुनिक काल के। लगभग आपको यहाँ से साठ से पैंसठ प्रश्न आपको आधुनिक इससे देखने को मिलेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास से। इसके बाद अगर आगे मैं बात करती हूँ, अभी आपके जो है लगभग आपके यहाँ अगर मैं बात करती हूँ तो शब्द शब्द के आपके दो प्रश्न आए थे, वाक्यांश के लिए एक शब्द दो प्रश्न, दो दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, ठीक है। लगभग आपको जो है पच्चीस प्रश्न आपको जो है आपके हिंदी व्याकरण के प्रश्न देखने को मिलेंगे। किसके? हिंदी व्याकरण के। तो आप जो है इसमें आप पच्चीस प्रश्न और ऐड कर ले किसके? हिंदी व्याकरण के, ठीक है। यहाँ आपके जो है टोटल नब्बे नब्बे प्रश्न मान लो, जिसमें आपके है ना पच्चीस प्रश्न तो हो गए आपके हिंदी व्याकरण के, और अगर आपके पैंसठ प्रश्न किसके हो गए आपके हिंदी साहित्य के इतिहास के, ठीक है। हिंदी साहित्य इतिहास के पैंसठ प्रश्न, व्याकरण के पच्चीस, आने वाले दो हज़ार पच्चीस के, दो हज़ार पच्चीस के पेपर की बात कर रही हूँ मैं, व्याकरण के आपके पच्चीस प्रश्न और हिंदी साहित्य इतिहास के साहित्य का इतिहास, ठीक है, इसके कितने आपके सिक्सटी फाइव प्रश्न, टोटल कितने हो गए आपके ये नब्बे प्रश्न हो गए, कितने नब्बे प्रश्न, ठीक है। अब आपके बच्चे हैं और जिसमें आपके कौन कौन से प्रश्न, एक आपका बच्चा है काव्य शास्त्र, काव्य शास्त्र के आपको जो है लगभग ऐसे मान लो आपको पंद्रह से बीस प्रश्न आपको जो है काव्य शास्त्र के देखने के मिलेंगे। कोई कितने प्रश्न? बीस प्रश्न, ठीक है। तो एक सौ दस प्रश्न हो गए आपके यहाँ काव्य शास्त्र के बीस और जोड़ने पर, ठीक है। इसके बाद आपके जनसंचार एवं माध्यम वाले जो टॉपिक है उसमें से आपको कम से कम जो है जनसंचार एवं माध्यम से आपको आठ से दस प्रश्न आपको जो है उसमें से देखने को मिलेंगे। और अगर मैं बात करती हूँ आपके वो निविदा ज्ञापन वाला जो टॉपिक है उसमें से आपको जो है यहाँ पे दस प्रश्न उसमें से देखने को मिलेंगे, ठीक है। बीस प्रश्न और ये हो गई तो एक सौ दस प्लस बीस कितने हो गए, एक सौ तीस और एक सौ चालीस प्रश्न ये हो गए। अब दस प्रश्न जो है आपके इसमें आपके पांच प्रश्न भाषा से संबंधित भाषा के प्रश्न होते हैं और पांच प्रश्न जो है आपके साथियों जिसमें आपके पांच प्रश्न जो है आपके जिसमें आपकी कविता आपके फ़र्स्ट ग्रेड के सिलेबस में दे रखी है, कुछ एक कविता है, कहानी है, नाटक ऐसा कुछ दे रखा है, वो वाला जो आपका यूजी पार्ट है उसमें से जो आपके पाँच से दस प्रश्न देखने को मिल सकते हैं। यहाँ आपको जो है पंद्रह प्रश्न भी मान सकते हो आपके काव्य शास्त्र के पंद्रह प्रश्न, तो इधर आपके जो है उस यूजी पार्ट के आपको दस प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ आपका जो है साथ ही अच्छे से तैयारी करनी है, रणनीति आपको खुद को बनानी है, किस प्रकार से प्रश्नों की संख्या मैंने बताई है कि कहाँ से कितने प्रश्न आपको देखने को मिले हैं। ये आपके हिंदी साहित्य हिंदी का पेपर है दो हज़ार बीस में जिसका पेपर हुआ था वो आपका कंप्लीट है। तो ठीक है साथियों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर करना, और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ, ठीक है। आज के लिए यही, धन्यवाद।